तो कल मार्केट ने ऑल टाइम हाई टेस्ट कर दिया और सिर्फ दो ही दिनों में पूरी की पूरी तस्वीर बदल के रख दी। First day of the series और on the day of expiry दोनों दिन मार्केट ने क्या ज़बरदस्त मोमेंटम बनाया। ये मोमेंटम दो चीज़ें बताता है। पहला, हम एक फ्यूरियस बुल रन के अंदर हैं और दूसरा ये बताता है कि बाइंग ऑन डिप्स की स्ट्रेटजी मार्केट के अंदर काम कर जाती है। क्या ये कॉन्टिन्यूटी इफेक्ट है, ये आगे भी चलेगा या फिर एक लेवल के बाद हमको रुकना होगा, ये आज समझने का दिन है। एक्चुअली में आज मंगलवार है और हम उम्मीद करते हैं कि सब कुछ मार्केट के अंदर मंगल ही रहे। इसी के साथ ही, इसी शुभ मुहूर्त, इसी मंगल भावना के साथ ही हम कार्यक्रम की शुरुआत कर रहे हैं। पहले चार अहम ट्रिगर आपके सामने रखेंगे। मेरे दोनों सहयोगी आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, सृष्टि और अभिषेक, ये अगले ढाई घंटे मेरे साथ बने रहेंगे। मेहमानों का पूरा कुनबा जोड़ लेंगे और उसके साथ आपके सामने सारे पॉइंट्स रखते चलेंगे। ये आप चार अहम ट्रिगर अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। डाउ 240 पॉइंट टूट गया। ध्यान देने वाली बात यह है कि मैक्रो को हर रोज तो नहीं देखें, लेकिन ज़रूर देखते रहें और जहां पे लग रहा है कि मैक्रोस में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आ रही है, अपने इक्विटीज़ वाले पॉइंट को उसमें चेक कर दें। ये जो गोल्ड बढ़ रहा है, बिटकॉइन बढ़ रहा है या और असेट क्वालिटीज़ बढ़ रही हैं जो हैज होती हैं, ये अच्छी बात नहीं है। ठीक, गिफ्ट Nifty करीब 50 अंक अभी आपको नीचे दिख रहा होगा। ब्रेंट क्रूड 88 के करीब आ चुका है, डॉलर इंडेक्स 105 के आसपास आ गया। यही सारे प्रॉब्लम्स है जो मैं आपको नोटिस करवा रहा था। भले आप रोज मत देखो, लेकिन देखो ज़रूर। इसके अलावा एबी फैशन का डी मर्जर, मधुरा फैशन अलग से लिस्ट होगी कंपनी, ये एक और अहम जानकारी जो हमने एक ट्रिगर के तौर पर रखा है। और सबसे लास्ट वाला पॉइंट है, अगर आप बाजार से जुड़े हैं नहीं भी जुड़े, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके लिए कि भीषण गर्मी की अनुमान इस बार लगाया जा रहा है और फोकस में एसी, कूलर और कुछ पावर शेयर्स, साथ साथ बैटरी वाले शेयर्स पे भी आप थोड़ा ध्यान रख सकते हैं। हम तो सिर्फ भगवान से यही प्रार्थना कर सकते हैं कि सब कुछ ठीक ही रहे, ऐसा भी तापमान ना बढ़ जाए कि सबको दिक्कत हो। लेकिन हाँ, ये एक सोचने की बात है कि तापमान लगातार बढ़ रहा है तो इसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता है। तो ये चार अहम ट्रिगर हमने आपके सामने रख दिए हैं। आप सृष्टि मेरे सहयोगी जो है वो कार्यक्रम को आगे बढ़ा रही हैं।
तो इन ट्रिगर्स पे रहेगी ज़रूर नज़र। पर अगर बाज़ारों की बात करें तो आज हम देख रहे हैं अभिषेक के गिफ्ट Nifty लाल निशान में यानी गिरावट के साथ शुरुआत की तैयारी कर रहा है और इसके पीछे का फैक्टर जो है वो कल की यूएस बाजार में कमज़ोरी है। क्या कुछ इसके पीछे की वजह रही और फिलहाल एशियाई बाजारों से क्या संकेत मिल रहे हैं?
सृष्टि बिल्कुल, एशिया बाजारों से अगर हम देखेंगे तो मिक्स्ड क्यूज हैं, क्योंकि अगर हम बिल्कुल अपने ट्रिगर की बात करें, गिफ्ट Nifty 45 अंकों के आसपास की गिरावट है, लेकिन अमेरिकी बाजारों की बात करें तो देखिए वहां पर जो भी कमेंट्री आती है या फिर जो भी संकेत आए हैं आते हैं दरों को लेकर, वो बड़े क्रूशियल हो जाते हैं। कल वहां पर मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई के आंकड़े आए और आ, 2022 के बाद पहली बार हमने मैन्युफैक्चरिंग में एक्सपेंशन देखी है अमेरिका में।
पीएमआई जो आई है वो आई है पचास दशमलव तीन का, पचास के ऊपर की रीडिंग यानी कि एक्सपेंशन। और उससे कहीं कहीं ये हुआ कि जो उम्मीद बध रही थी कि शायद जून में ही रेट कट आ जाएगा यूएस फेड की तरफ, उसको लेकर थोड़ी सी निराशा है कि अर्जेंसी अब इतनी क्यों है जब इकोनॉमी सही पेस पर चली रही है तो आखिर रेट कट क्यों करना, ये एक सवाल खड़ा हो जाता है कहीं ना कहीं। तो उसके चलते हमने देखा कि डाउ में कमजोरी हमने देखी, एसएनपी में कमजोरी देखी, एसएनपी के 11 में से 8 सेक्टर कल हमने देखा कि कमजोरी के साथ बंद हुए। हालाँकि नैस्डैक ऊपरी स्तर से अगर आप देखेंगे तो करीब सौ अंक नैस्डैक भी फिसला, हालाँकि हल्के से हरे निशान के साथ नैस्डैक की हमने क्लोजिंग होते हुए जरूर देखी है। तो अमेरिकी बाजारों से भी हम कहेंगे कि थोड़े मिक्स्ड क्यूज हैं, हालाँकि कमजोरी है डाउ में और एसएनपी में। मैन्युफैक्चरिंग जो पीएमआई है अड़तालीस दशमलव चार से बढ़ के पचास दशमलव तीन की रीडिंग आई है, तो बहुत हेल्दी रीडिंग आई है। और कहते हैं जब अच्छी चीजें भी कई बार होती हैं तो वो सेंटिमेंट को खराब करने का काम कर रही हैं। अमेरिका में कुछ कुछ सिनेरियो इसी तरह से बन रहे हैं, तो ये एक चीज रही। आज अमेरिका में रोजगार के आंकड़े आएँगे। हालाँकि एक जेरोम पॉवेल का स्टेटमेंट भी आया था कि उन्होंने कहा कि ब्याज दरों में कटौती को लेकर जल्दबाजी नहीं करेंगे और ग्रोथ में जो मजबूती है, महँगाई का जो आंकड़ा है अभी भी वो लक्ष्य से ज्यादा है। तो कहीं ना कहीं जो पहले संकेत मिल रहे थे कि इस साल तीन कटौती होगी, कटौती कब होगी अब उसको लेकर सवालिया निशान थोड़े से जरूर लग गए हैं और ये थोड़े थोड़े निवेशकों को परेशान करने वाली चीजें। हालाँकि बहुत ज्यादा निराशा नहीं कहेंगे, लेकिन थोड़े से कंसर्न जरूर है कि क्योंकि अब जो अनुमान है जून में दरों में कटौती को लेकर वो रह गया है अट्ठावन परसेंट का। तो अभी भी देखेंगे तो ज्यादातर लोग यही उम्मीद करके चल रहे हैं कि दरों में कटौती होगी, लेकिन थोड़े से एक्सपेक्टेशन जो है टोन डाउन हुए हैं, ये जरूर हमने होते हुए देखी है। लेकिन अगर हम दूसरे संकेतों की बात करें तो बॉन्ड यील्ड जो है चार दशमलव तीन परसेंट पर है। यूएस फेड के चेयरमैन जेरोम पॉवेल के स्टेटमेंट के बाद डॉलर इंडेक्स में थोड़ी सी हमने थोड़ी सी मजबूती जरूर देखी है, 105 के आसपास है। लेकिन सोना लगातार रिकॉर्ड बना रहा है, 2270 डॉलर पर पहुँच गया है। कच्चे तेल की बात करें जो कि हमारे लिए एक बड़ा बैरोमीटर होता है हमारे इकोनॉमी की हेल्थ के लिए भी और मार्केट के सेंटिमेंट के लिहाज से भी, क्रूड में हमने से थोड़ी सी तेजी देखी है क्योंकि ईरान के वाणिज्य दूतावास पर सीरिया में, दमास्कस में, वहाँ पर मिसाइल से, ड्रोन से अटैक हुए हैं और उसके चलते क्रूड में हमने थोड़े से सप्लाई में बाधा की आशंका के चलते थोड़े से उछाल देखे हैं। अट्ठासी डॉलर के आसपास जाकर भाव उसके कारोबार कर रहे हैं। तो मिडिल ईस्ट में जो तनाव बढ़ा है, लगातार तनाव हम देख ही रहे थे और ये थोड़ा सा और एक तड़का लग गया हम ये कहेंगे, और उसकी <clears throat> उसके चलते क्रूड के भाव में थोड़ी सी तेजी हमें देखने को जरूर मिल रही है। लेकिन ओवरऑल क्रूड को लेकर थोड़े से नेगेटिविटी, अमेरिकी बाजारों में कमजोरी। गिफ्ट Nifty में अगर हम देखेंगे तो वहां पर भी थोड़ी सी कमजोरी के ही संकेत हैं, 50-60 अंकों के आसपास की नरमी है। लेकिन चीन के बाजार में वहां पर हम एक परसेंट के आसपास की तेजी देख रहे हैं। हांगकांग के बाजार भी करीब करीब एक परसेंट ऊपर है। और एक अच्छी चीज है चीन के बाजार में, आपको मैं तस्वीरें भी दिखाऊंगा। शाओमी ने, जो कि एक मोबाइल फोन मैन्युफैक्चरर है, हैंडसेट बनाती कंपनी, उन्होंने अपना ईवी इलेक्ट्रिक व्हीकल लॉन्च किया है और उसके चलते शाओमी का जो शेयर है वो पंद्रह परसेंट ऊपर कारोबार कर रहा है। बहुत ही खूबसूरत कार्य है, उसकी तस्वीरें भी आपको हम दिखाएंगे। लेकिन ये रहा ग्लोबल बाजारों का पूरा का पूरा मूड। अब शिफ्ट करते हैं कि एफआईआई से संकेत कैसे मिल रहे हैं, डीआईआई से किस तरह की बाइंग हो रही है और आपको Nifty में और bank Nifty में आज के सत्र के लिए किस तरह की रणनीति बना के चलनी है। तो अगर हम एफआईआई की अगर हम बात कर लें, डिम्पी आप ही बताइए कि कल भी कुछ खास चेंजेस थे नहीं, अगर हम उनके होल्डिंग की बात कर लें, आज बताइए कि किस तरह के रुझान हैं होल्डिंग से एफआईएस के।
नहीं, चेंजेस थे कल, ऐसा नहीं है कि चेंजेस नहीं थे। सीधा 34 से 44 परसेंट हम हो गए थे, 10 परसेंट का चेंज अपने आप में बहुत बड़ा चेंज होता है। लेकिन हाँ, कल और आज में कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं हुआ, वो सिर्फ एक ही परसेंट हुआ, 44 से 45 परसेंट पे आए हैं, बस इतना ही चेंज हुआ है। डीआईएस की होल्डिंग में कोई चेंज नहीं हुआ, 44 परसेंट है। रिटेल की होल्डिंग में कोई चेंज नहीं हुआ, 54 55 परसेंट के लॉन्ग है। ये सब के सब मैं फिर से बताता हूँ, ये एक आइडियल सिचुएशन होती है ना जो मार्केट की, वही है कि मेरे को इससे ज़्यादा नहीं रखना और इससे कम नहीं रखना। दोनों बड़े मेजर चंक डीआईज और एफआईज की होल्डिंग करीब करीब 44-45 परसेंट के अराउंड अराउंड है। कहने का मेरे मतलब ये है कि उन दोनों ने अपने आप को सही से प्लेस किया हुआ है मार्केट के अंदर। और अभिषेक, कल हमने एक बात आपके सामने भी रखी थी कि बाजार के अंदर एक बढ़िया मोमेंटम आएगा, सिर्फ अपनी तपस्या को आप पूर्ण होने दीजिए। ये एफ आईज भले नहीं भी रहेंगे ना, तो डी आईज ने आपका बॉटम बनाने का काम कर दिया। आपको ध्यान होगा ठीक एक्सपायरी से तीन दिन पहले हमने आपको एक रोचक आंकड़ा बताया था कि ना जाने डी आईज को क्या हो गया, उन्होंने सिर्फ दो या तीन दिन के अंदर ही आठ परसेंट की होल्डिंग बढ़ा दी थी। वो जो होल्डिंग बढ़ाई है वो टिपिकली एच डी एफ सी के अंदर, एस बी आई के अंदर, कुछ I T companies के अंदर प्लेस्ड हुई है। इसकी वजह से बड़े शेयर्स की बेस बना। और आप बहुत सारे एनालिस्ट को ये बात सुनते हुए देखते होगे, जानते भी होगे कि वो ये कह रहे हैं कि ये फ्रंट लाइन शेयर्स में रहो, अभी मिड कैप में तो पुल बैक आ रहा है उसको भी छोड़ दो, फ्रंट लाइन शेयर्स में रहो। बड़े वजह साफ है क्योंकि इंस्टीट्यूशनल जब भी मूवमेंट करेगा वो बड़े शेयर्स के अंदर ही करेगा, तो वो आपको क्लियरली विजिबल हो रहा था। इसलिए हमने भी दम भर के आपके सामने बात रखी थी कि इक्कीस आठ सौ नहीं जाएगा और आपको हो सकता है बाईस दो सौ मिल जाए। कल जब बाईस पाँच सौ लगा तो हमारे सारे टारगेट जो है वो अचीव हो गए थे और कल हमने आपको ये नोटिस भी करवाया था। तो कुल मिला के एफ आई की होल्डिंग करीब करीब जो 45 परसेंट की है, ये ना अच्छी ना बुरी है। यहाँ तक तो हम हैं, ये पहले भी देख चुके हो आप, लेकिन इसके ऊपर अगर गए तो फिर आप समझ लीजिए आप तेईस हज़ार की तरफ बढ़ रहे हो आप।
बिल्कुल, तो 22,500 के दर्शन हमने कल किए, कल हमने रिकॉर्ड ऊंचाई भी देखी और बहुत ही इंटरेस्टिंग सिनेरियो बाजार में बना हुआ है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि गोल्ड भी रिकॉर्ड ऊंचाई पर है, Nifty भी रिकॉर्ड ऊंचाई पर है। बिटकॉइन की बात करें तो रिकॉर्ड ऊंचाई के आसपास ही है, सत्तर हजार डॉलर के आसपास का भाव है। जरा इसको भी हम समझेंगे कि आखिर इसके मायने क्या हैं, इसको हम किस तरह से इसको डिकोड करें। लेकिन अगर हम Nifty की अगर बात कर लें तो कल निश्चित तौर पर बाईस पाँच सौ का आंकड़ा पार किया, ऊपरी स्तरों से थोड़ी थोड़ी सी प्रॉफिट टेकिंग आई जो कि लाजमी भी है। बाईस चार सौ बासठ की हमने क्लोजिंग देखी है, तो लॉन्ग को लेकर उत्साह भरपूर कल हमने देखा। अब आज फिर से डिम्पी लॉन्ग जिन्होंने किया हुआ है वो क्या करें? हालांकि गिफ्ट Nifty थोड़ी सी कमजोरी के संकेत दे रहा है, और जिनको फ्रेश लॉन्ग करना है क्या थोड़ा सा नीचे आए तो बेहतरीन एंट्री पॉइंट मिल जाएगा।
दोनों क्वेश्चन आपने कल भी पूछे थे, मैंने दोनों का जवाब बहुत ही अलग अलग तरीके से दिया था। आज मैं वैसे ही दोनों का जवाब अलग अलग दूंगा। जिनके पास पुरानी पोजीशंस हैं उनको ना केवल इस तरह के मार्केट का थैंक यू करना चाहिए, बल्कि उनको बहुत ही जल्दी उनका रिवॉर्ड मिल गया, मैं ये भी बात बोलूँगा। ठीक, तो बाईस हज़ार पाँच सौ, बाईस हज़ार साढ़े छः सौ तक का टारगेट था, वो ऑलमोस्ट बाईस हज़ार पाँच सौ कल आप लगा के आए हो, साढ़े छः की वेट करनी है, आप साढ़े छः सौ की वेट कर लो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आपको इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि मार्केट के अंदर तेज़ी या मंदी जो भी रहे, प्रॉफिट बुकिंग एक नई चीज़ होती है। प्रॉफिट बुकिंग तो आपको करनी ही होगी टाइम पे, अगर आप शॉर्ट कर रहे हो या फिर लॉन्ग कर रहे हो। तो इसलिए मैंने कल आपको प्रॉफिट बुकिंग के बारे में भी जिक्र किया था। आज जब गिफ्ट Nifty नीचे दिख रहा है तो हमको वही अपनी बात ज़्यादा बेहतर लगी है कि देखिए हमने जब कल आपके सामने बात बोले हमारे टारगेट हो गए पूरे और अब आप प्रॉफिट बुकिंग करना चाहें तो भले कर भी सकते हैं। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या, लेकिन अगर आपने ले रखा और आप बोलेंगे जी नहीं हमको प्रॉफिट बुक नहीं करना, हम तो साढ़े छः सौ तक जाएंगे, हम तो तेईस हज़ार तक भी जाएंगे, आपकी सोच ठीक हो सकती है, मैं इसको बिल्कुल नकारूंगा नहीं, लेकिन इसके लिए डाटा के मैन्युफैक्चरिंग होना बहुत ज़रूरी है। दो पॉइंट से मैं क्लियर कर देता हूँ कि डाटा इस समय अवेलेबल नहीं है जो आपको तेईस हज़ार के बारे में बात रखे। खैर, आप पहले एक काम करना कि बाईस हज़ार दो सौ तीन सौ की रेंज का एक स्टॉप लॉस लगा के रखो, ये ट्रेलिंग स्टॉप लॉस आपके लिए बाईस हज़ार साढ़े छः सौ पे आके रुक जाओ। इन एनी केस अगर ये स्टॉप लॉस लग भी जाते हैं आपके, तब भी आप पैसा बना के मार्केट से निकल रहे हो। ये तो है पहला पॉइंट। दो ऐसे कौन से कारण है जो आपको बता रहे हैं कि बाजार बहुत तेज़ी से ऊपर नहीं आएगा। पहला कारण है open interest. Open interest Nifty का एक दो लाख से भी नीचे चला गया। आप गाड़ी का इंजन आपके 1400 सीसी का, लेकिन अगर तेल ही नहीं भरा होगा तो भी गाड़ी चलेगी कैसे? आप 2000 सीसी का इंजन भी ले आओ, गाड़ी में तेल तो होना चाहिए ना चलने के लिए। तो जो ओपन इंटरेस्ट है फ्यूल की तरह काम करता है, फ्यूल थोड़ा सा कम है। ऑलरेडी हम सीरीज को पहले भी लाइट लेके आए थे, कल सात परसेंट की शॉर्ट कवरिंग कर दी और सिस्टम से सात परसेंट लोगों को और बाहर निकाल दिया। सारे लोग तेज़ी में हो जाएंगे तो बाजार चलेगा नहीं, तो शिफ्टिंग कहाँ पे होगी? तो इसलिए थोड़ा-थोड़ा करके बाजार ऊपर नीचे अपने आप को करेगा, शायद कंसोलिडेट भी कर जाए दो चार पाँच दिनों के लिए। इसलिए आप किसी भी बाइंग और डिप्स का वेट करें। मैंने पुरानी बात पुराने वालों के लिए बोल दिया कि आप होल्ड रखो, नए वालों के लिए बता देता हूँ, नए वालों को किसी डिप का वेट करना चाहिए। ये बाईस दो सौ, बाईस तीन सौ के रेंज में अगर आपको मिलता है ज़रूर प्लस करो, कोई दिक्कत नहीं है। बाईस हज़ार दो सौ के नीचे का स्टॉप लॉस डाल दो, ये दो सौ के नीचे का स्टॉप लॉस कहने का मतलब बाईस हज़ार एक सौ पचास का स्टॉप लॉस डाल दो। आपके और पुराने वालों के दोनों के टारगेट सेम हो जाएंगे, बाईस हज़ार पाँच सौ, बाईस हज़ार साढ़े छः सौ।
बाईस हज़ार पाँच सौ और अगर वो क्रॉस होता है तो बाईस हज़ार छह सौ पचास की तरफ Nifty आपके लिए बढ़ता हुआ दिखाई देगा। लेकिन चूंकि सवाल हमारे तय होते हैं और सवाल आपके लिए हमने तय किए हैं ताकि आपके मन में अगर एक प्रतिशत भी अगर कोई शक हो, कोई अगर उसमें आशंका हो, वो उसको हम क्लियर कर दें, दूर कर दें। अगेन वही, क्या शॉर्ट करना है डिम्पी? और मान लीजिए कोई अगर शॉर्ट वाले हैं भी अगर बाजार में, वो क्या करें? वो बड़े दुविधा में होंगे कि अभी करना क्या है।
देखिए, शॉर्ट तो नहीं करना चाहिए, हमने तो आपको कई दिनों से मना कर रहे हैं और इसका टेस्टिंग हमने कल और परसों में आपको करवा के भी दिखा दी कि शॉर्ट अगर आप करते तो आप कैसे फंस जाते। दुनिया ऑल टाइम हाई इंजॉय कर रही होती और अपने प्रॉफिट्स का आप लॉस लेके बैठे होते अकाउंट्स में, तो आपका मूड कितना ख़राब होता। खैर एनी हाउ, अब आप आपने शॉर्ट्स पूछा करना कि नहीं करना। देखिए, शॉर्ट्स तो नहीं करना चाहिए, मार्केट एक फ्यूरियस बुल रन के अंदर है और इसमें बाइंग ऑन डिप्स करनी चाहिए बजाय सेल ऑन राइज के। आपको 200 पॉइंट तो कमाने हैं ना Nifty के अंदर, तो आप 200 पॉइंट का डिप का वेट करो ना। आप 400 450 पे खड़े हो, आ जाओ, 250 पे पकड़ लेना माल, 200 पे ले लेना माल, और आप फिर से 450 500 पे आ जाओगे वापस, तो आपको 200 पॉइंट मिल गए। आपको पैसे कमाने से मतलब है कि आप शॉर्ट से मिले या तेज़ी से मिले। दूसरे पॉइंट, अगर आप शॉर्ट करते हो ना तो आप बहुत डरे डरे रहोगे, क्योंकि बड़ा खेमा, बड़ा मार्केट, बड़ा डाटा, बड़ा सारी चीज़ें आपके अगेंस्ट में खड़ा, आप ट्रेंड के अगेंस्ट में खड़े हो जाओगे। एक तो पहली गलती तो यही हो जाएगी कि हम ट्रेंड के अगेंस्ट में खड़े हो जाएंगे। लेकिन फिर भी आपको अगर मिल भी गए तो 200 पॉइंट से ज़्यादा नहीं मिलेंगे, तो 200 पॉइंट का डिप का वेट कर लो, ज़्यादा अच्छा है, कम से कम ट्रेंड के साथ तो रहोगे, सब लोगों के साथ तो रहोगे, अलग थलग क्यों होना। यह है पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, अगर मान लीजिए कल किसी ने शॉर्ट कर लिया, बड़ी दिलेरी दिखाई उसने, बहुत शॉर्ट भी कर दिया ऊपर, और आज उसको गिफ्ट Nifty के हिसाब से थोड़ा नीचे भी दिख रहा है, उसकी भी कोई गलती नहीं है, क्योंकि बाईस हज़ार पाँच सौ, साढ़े छः सौ रेजिस्टेंस एरिया थे और हमने बाईस हज़ार पाँच सौ में खुद आपको बोला था कि प्रॉफिट बुकिंग कर लो। अगर आपने वहाँ पे शॉर्ट किया है तो आप साढ़े छः सौ का स्टॉप लॉस बना के बैठे रहो, नीचे आएगा तो बाईस हज़ार दो सौ फिर पे प्लस कर लेना अपना, ज़्यादा बड़े डिप कट नहीं लगेंगे, बाईस हज़ार दो सौ तक के चांसेस लगते हैं। मैं फिर से रिपीट कर दूं, चाहे तेज़ी वाला है चाहे वो मंदी वाला है, ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा पोजीशन इंडेक्स में मत रखो, फोर्टी परसेंट stocks में रखो, फोर्टी परसेंट कैश में रखो।
ठीक है, फोर्टी परसेंट कैश में आपको पोजीशन रखनी है और शॉर्ट से आज फिर से आपको दूरी बना के रखने की सलाह है। बचिए, शॉर्ट मत कीजिए, शॉर्ट वाले बाजार ये दरअसल है नहीं और बिल्कुल आपको इस पर सटीक सलाह भी दी गई है। अब Nifty बैंक पर आ जाते हैं। लगातार तीन दिनों की अगर हम बात करें तो तीन दिन में छियालीस छह सौ से अब हम सैंतालीस छह सौ के आसपास आ गए हैं, हजार अंकों के आसपास की तेजी है। Nifty जबकि रिकॉर्ड हाइस पर है, लेकिन Nifty बैंक की बात करें तो अभी अपने रिकॉर्ड हाई से हजार अंक दूर है। तो क्या Nifty बैंक भी Nifty को कैचअप करने की डिम्पी कोशिश करेगा? क्या जो तेजी वाले हैं बिल्कुल अपने सौदे को बना के अपने इरादे मजबूत करके बाजार में बिल्कुल बने रहे, अभी और तेजी होगी Nifty बैंक में?
होनी चाहिए, उसकी बड़ी वजह है hdfc bank. मैं आपको एक चीज़ और बता देता हूँ, कल भी मैंने आपको बताया था, मैंने अपने लाइफ में बहुत कम बार ऐसा देखा है कि जहाँ पर open interest first day of the series 50-50% घट जाए। कल एडजस्टमेंट होते होते 41% का ओ आई एडिशन घटा था, यानी कि ओ आई कम हो गया था। आप सीरीज़ को ठीक लेके आए थे, आपको मंदी वालों को पनिशमेंट देनी थी ना, आपने कल दी है और बहुत अच्छी पनिशमेंट दी है, उनको सिस्टम से बहुत हद तक बाहर निकाला है। कल मंदी वाले सिस्टम से बहुत तेज़ी से बाहर निकले हैं। अब आपका मैदान तो खाली हो गया, आपने मंदी वालों को बाहर तो कर दिया, लेकिन क्या तेज़ी वालों पे इतनी दम है कि बाजार को ड्रैग करते हुए लेके जा सकते हैं? वो किसके दम पर जाएँगे? एक ना एक तो दादा चाहिए ना जो उनको लीडर बनेगा और आगे उन सबको लेके जाएगा, जो भीड़ इकट्ठी होगी अब तेज़ी वालों की, वो उसके लिए चाहिए hdfc bank. इसलिए अगर hdfc bank इस हफ्ते में चलता है तो ट्रस्ट मी, ये जो आप बार बार बोलते हैं कि bank nifty ने हाई नहीं लगाया, हाई नहीं लगाया, bank Nifty हाई अपना लगा के दिखाएगा और जो इसका चेजिंग कैपेसिटी है वो उसको पूर्ण भी करके दिखाएगा। लेकिन इसमें दो बैंक का खास कर रोल चाहिए, फर्स्ट HDFC का और एक सरकारी बैंकों में या तो SBI आ जाए या तो कोई और बड़ा बैंक हो, SBI तो ज़्यादा अच्छा होगा। तो SBI और HDFC इन दोनों का कॉम्बो मिल जाए तो आप bank Nifty का भी ऑल टाइम हाई लगा देंगे। और एक बात बताओ, ऑल टाइम हाई इसका बहुत बहुत ज़्यादा दूर नहीं है, अड़तालीस हज़ार पाँच सौ ही है, सैंतालीस हज़ार पाँच सौ पे तो आप बंद हुए हो, हज़ार पॉइंट ही है। और अगर hdfc bank अपने आप में चलने पर आ गया तो तीन सौ चार सौ पॉइंट तो सिर्फ HDFC दे देगा आपको और सारे बैंक मिला के आपको पॉइंट्स दे देंगे। तो कुल मिला के मेरा इस पर थोड़ा सा स्टांस बुलिश है। एक और चीज़, bank Nifty ने कल शॉर्ट कवरिंग कराने के बाद इसने भी अपने आप को लाइट कर लिया। इसके जो ओपन इंटरेस्ट के कॉन्ट्रैक्ट है, जिसको मैं फ्यूल बोलता हूँ मार्केट के अंदर, वो एक लाख छब्बीस है। अगर आप hdfc bank नहीं चला, मैं फिर से बोल रहा हूँ, hdfc bank या कम से कम SBI जैसे बैंक नहीं चले तो ऐसा नहीं कि bank Nifty टिका रहेगा, bank Nifty को भी नीचे आना होगा और bank Nifty वो तरतालीस सैंतालीस हज़ार तीन सौ तक भी आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं, प्रेशर बना तो सैंतालीस हज़ार भी टेस्ट कर सकता है। तो इसलिए अपनी पोजीशंस को कम से कम होल्ड रखो, अच्छे से होल्ड रखो ताकि बड़ा पैसा आप बना पाओ। मैं फिर से बोल देता हूँ, जिनके पास लॉन्ग पोजीशंस है दो स्टॉप लॉस लगाएं, सैंतालीस हज़ार तीन सौ, सैंतालीस हज़ार का आपका टारगेट पहला सैंतालीस हज़ार आठ सौ, दूसरा अड़तालीस हज़ार का टारगेट होगा। फिर हम ऑल टाइम हाई की तैयारी करेंगे। और hdfc bank, SBI अपनी स्क्रीन के ऊपर पर हिस्से में लगा लो आप।
ठीक है, तो hdfc bank कल डेढ़ परसेंट के आसपास की तेजी, SBI करीब करीब पौने परसेंट के आसपास की तेजी और एक और वेटेज के लिहाज से बड़ा कंट्रीब्यूटर आईसीआईसीआई बैंक, वहां पर भी हमने आधे परसेंट के आसपास की तेजी हमने देखी है। तो bank Nifty का इंडेक्स ही वो कह रहा है कि नहीं मुझे शॉर्ट ना करो। डिम्पी, आपकी भी यही सलाह होगी?
हाँ, शॉर्ट करने से मनाही है। मैं एक्चुअली वजह भी बता रहा हूँ उसके, एक तो पुट कॉल रेशियो अभी भी एक के नीचे चल रही है, HDFC अभी चलना शुरू। आपका डाइवर्जन कैसे हुआ था, आप Nifty से क्यों पीछे चले गए थे? Because of HDFC bank. अब hdfc bank की कहता है आपकी हेल्प करूंगा तो फिर आप क्यों bank Nifty को शॉर्ट करने पे आतुर हुए हो, बैठे हुए हो। और दूसरा पॉइंट, ये ना छोटा इंडेक्स है, ये सिर्फ बारह तेरह शेयरों का इंडाइसिस है, इसमें से तीन चार बड़े शेयर्स भी आ गए ना आगे आगे, तो आप इतना बड़ा डाइवर्जेंस देखेंगे, आप देखते रह जाएंगे। हो सकता है Nifty लाल निशान में रहे और bank Nifty हरे निशान में भी आ जाए, तो इसलिए bank Nifty को शॉर्ट करने से मनाही। हाँ, अगर किसी ने कल कर रखा है, जिसने कर रखा है, हमारी तरफ से ना है, जिसने कर रखा है वो एक काम करे, सैंतालीस हज़ार आठ सौ का स्टॉप लॉस डाल दे।
ठीक है, सैंतालीस हजार आठ सौ का स्टॉप लॉस Nifty बैंक के लिए, सैंतालीस हजार पाँच सौ अस्सी के आसपास का स्तर है, तो छोटा सा मतलब मन ही है तो फिर ठीक है आपके लिए ये स्टॉप लॉस, इसके साथ आप काम कर सकते हैं। लेकिन माहौल नहीं है, आंकड़े नहीं है आपके पक्ष में कि आप शॉर्ट को लेकर बहुत ज्यादा बुलिश हो जाएं यहाँ से। आखिर में एक और सवाल डिम्पी, वो ये है कि जी एंटरटेनमेंट को हमने देखा कि बैन में था ये, और कल आपने कहा भी था कि बड़े मूव की तैयारी है, कल हमने छह परसेंट के आसपास की जबरदस्त तेजी देखी भी है, आज एफ एन ओ बैन से शेयर बाहर निकल गया, क्या व्यू बन रहा है इस पर अब?
देखिए, यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है ना कि बैन से बाहर क्यों निकल गया। दूसरा पॉइंट, आपने फर्स्ट डे फिर बैन में क्यों रखा जब आपको बैन से बाहर ही करना था? तो क्या सिर्फ छः परसेंट के लिए बैन में रखा फर्स्ट डे के लिए? आपने आपने रोल ओवर नहीं करने दिया लोगों को, उनका मन नहीं बनने दिया, तो कुछ ना कुछ तो हो ही रहा है। कोई बड़ी बात नहीं, कल परसों फिर से बैन में आ जाए। लेकिन अभी ये रेंज का ब्रेकआउट नहीं है, इसका रेंज का ब्रेकआउट होगा वन फिफ्टी सेवन पे। ये वन फिफ्टी सेवन को जिस दिन पार करेगा उस दिन मोमेंटम जोरदार दिखाएगा। ये जो फ्यूचर वाली प्लेट है ये अपने आप में बताने के लिए काफ़ी है कि कल हल्के हाथ से शॉर्ट कवरिंग हुई है। अभी शॉर्ट्स गए नहीं है सिस्टम में से, शॉर्ट्स जिस दिन जाएंगे ना ये बैंक, ये शेयर अपने आप को बोल बोल के बताएगा देखो मेरे अंदर से शॉर्ट्स निकल रहे हैं। तो इसलिए फिलहाल आप इसमें कोई जल्दबाजी मत करो। ये जो बैन के अंदर आना और एक सेकंड डे बैन से बाहर चले जाना, ये बता रहा है कि कुछ ना कुछ कुकिंग है, कुछ ना कुछ हो रहा है अंदर। आप इसमें थोड़ा सावधानी रखें। फिलहाल वन फिफ्टी सेवन का वेट करें, जिनको नया अंदर आना है, जब तक वन फिफ्टी सेवन ब्रेक नहीं करेगा तब तक अंदर मत आना इसके अंदर।
ठीक है, तो जी एंटरटेनमेंट इस पे भी आपको राय दे दी गई है कि आ, क्या कुछ आप इसमें ध्यान रखें और साथ ही Nifty bank Nifty क्या कुछ डेटा बता रहा है ये भी हमने आपके सामने रखा। पर चलिए अब आगे बढ़ते हैं और हमारे तीन खास मेहमानों को जोड़ लेते हैं हमारे साथ। हमारे साथ वैशाली पारेख, किरण जानी और साथ ही आयुष मेहता जुड़ चुके हैं। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है ET Now Swadesh पे। और किरण, सबसे पहले आपके पास आना चाहेंगे, आ, क्या लग रहा है आज का व्यू Nifty और bank Nifty पे? क्योंकि देखिए गिफ्ट Nifty जो है एक नेगेटिव शुरुआत की तैयारी कर रहा है और साथ ही अभी जिस तरीके का डेटा बिल्डअप हो रहा है, डिम्पी जी भी बता रहे थे कि यहाँ पे भी शॉर्ट के अपॉर्चुनिटीज नहीं है। क्या आप इस बात से सहमति रखते हैं और आज के लिए आपकी क्या रणनीति होगी दोनों ही इंडेक्स में? गुड मॉर्निंग, बताइए। किरण, शायद आपको अनम्यूट करना होगा।
Yes, sorry, very good morning everyone. तो जैसे डिम्पी जी ने बताया, डेफिनेटली हम यहाँ पे कोई शॉर्ट्स की अपॉर्चुनिटी नहीं ढूंढ रहे। डेफिनेटली जिस तरह से हम लास्ट दो दिन में रैली देखी है, इंडाइसेस इंट्राडे चार्ट्स के ऊपर आप देखोगे तो एक ओवरबॉट जोन में है, तो वहां से थोड़ा बहुत एक प्रॉफिट बुकिंग एक्सपेक्टेड है। अब जिस तरह का डेटा बिल्डअप हुआ है, कहीं ना कहीं कॉल राइटिंग जिस तरह से हुई है, दो लाख लॉट की हुई है, उसके सामने आप पुट राइटिंग देखोगे तो एक लाख अस्सी हजार लॉट की हुई है। सो कहीं ना कहीं वहां पे एक टग ऑफ वॉर हम देख रहे हैं। लेकिन दोनों इंडाइसेस, Nifty का पीसीआर रेशियो आप देखोगे इस वीकली एक्सपायरी का तो एक के आसपास ट्रेड कर रहा है, जहां पे bank Nifty का पीसीआर रेशियो एक के ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो दोनों इंडाइसिस का जो पीसीआर रेशियो है वो बुलिश जोन के अंदर ट्रेड कर रहा है, तो कोई भी डिप आता है तो मेरे हिसाब से वहां पे लॉन्ग करना चाहिए। अब अगर लेवल वाइज की हम बात करें तो 22,500 एक क्लस्टर रेजिस्टेंस है, वहां पे आप देखोगे तो एक लाख लॉट का कॉल राइटिंग खड़ा हुआ है, तो वो डेफिनेटली रेजिस्टेंस क्रिएट करेगा। लेकिन अगर आप पुट राइटर्स भी देखोगे सो पुट राइटर्स ने 22,400, 22,300 के आसपास काफी अच्छा एक पोजीशन क्रिएट किया हुआ है, तो वो एक सपोर्ट का काम भी करेगा। सो कोई भी डिप आता है 22,400 से 350 के बीच में तो वहां पे हम लॉन्ग इनिशिएट करेंगे। जब तक 22,500 के ऊपर मार्केट कंसेक्यूटिवली क्लोज नहीं देते तब तक हम फ्रेश पोजीशन करंट लेवल पे तो रिकमेंड नहीं कर रहे। सो डिप का वेट करेंगे और आज जिस तरह का डिप हमें देखने को मिल रहा है, अगर और ज्यादा नीचे आता है 22,350 400 के बीच में तो हम लॉन्ग करेंगे। 22,150 का स्टॉप लॉस रख के बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी Nifty के अंदर कैरी कर सकते हो। bank Nifty की बात करें तो कल हमने देखा था कि प्राइवेट बैंक में अच्छा खासा एक रिवर्सल देखने को मिला था। आप देखिए कोटक बैंक में already inverted head and shoulder pattern breakout pan out हो रहा है, hdfc bank हो गया, आईसीआईसीआई बैंक हो गया, वहां पे ट्रायंगल पैटर्न दिख रहा है हमें। सो कहीं ना कहीं bank Nifty में एक कैचअप रैली आ सकती है जहां Nifty all time high के आसपास ट्रेड कर रही है, bank Nifty अपने ऑल टाइम हाई से एक से डेढ़ टका नीचे ट्रेड कर रही है। तो कहीं ना कहीं ये कैचअप रैली bank Nifty में आ सकती है। सो bank Nifty हम अग्रेसिव लॉन्ग एक्सपेक्ट कर रहे हैं। आप 47,300 से 47,400 के आसपास लॉन्ग कीजिए। ओवरऑल ऊपर में 47,800 का रेजिस्टेंस है इंट्राडे बेसिस के हिसाब से। जैसे ही 47,800 क्रॉस होगा हम 48,200 तक की रैली भी देख सकते हैं। सो bank Nifty में भी कोई भी गिरावट आती है डेफिनेटली मेरे हिसाब से लॉन्ग करना चाहिए।
ओके, तो क्लियरली Nifty और bank Nifty दोनों में ही अगर गिरावट आई तो यहाँ पे आपको खरीदने की अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढनी है और इससे जुड़े जो भी टारगेट्स और स्टॉप लॉसेज हैं वो भी आपकी स्क्रीन पे हैं। पर चलिए अब अपने एक्सपर्ट से जानते हैं कि स्टॉक स्पेसिफिक कहाँ पे है उनकी कॉल्स और कहाँ पे आ, आज की रिकमेंडेशंस आ रही हैं। और वैशाली, सबसे पहले आपसे शुरू करना चाहेंगे, बताइए क्या रहेंगी आपकी आज की calls? Good morning.
Very good morning to all of you. Yes, so stock जो मैंने आज के लिए चुने हैं वो है one is BEL, that is Bharat Electronics. Actually हमने uh, हमारे क्लाइंट्स को 190 लेवल से रेकमेंड uh, करना शुरू किया है, बट कल के जैसे वॉल्यूम पिकअप और न्यू राउंड ऑफ मोमेंटम शुरू हुआ है, मुझे लग रहा है यहाँ से भी काफी अपसाइड टारगेट्स ओपन है। सो 203 के स्टॉप लॉस के साथ मैं ये रेकमेंड कर रही हूँ 225 का नेक्स्ट ट्रेडिंग टारगेट के लिए। और दूसरा है जो कल हमने देखा काफी केमिकल्स और फर्टिलाइजर सेक्टर में एक बज़ शुरू हुआ है and one of them is GSFC. So GSFC आप देखें तो uh, काफी समय से एक करेक्टिव मूव आ चुका है एंड अब हम देख रहे हैं that 200 day moving average पे एक कंसोलिडेशन, और कल भी वॉल्यूम पिकअप अच्छे से हुआ है अबव एवरेज, और after a good support at 200 day moving average I think this calls for a good risk reward ratio. So 200 के स्टॉप लॉस के साथ फर्स्ट टारगेट रहेगा 230, उसके बाद अगर पेशेंस से होल्ड कर सकते तो 250 तक भी ये स्टॉक जा सकता है। तो ये दो stocks मैंने आज के लिए चुने हैं।
ठीक है, बीएल और जीएसएफसी, जीएसएफसी के लिए दो सौ तीस रुपये और दो सौ तीस रुपये को अगर पार किया इसने तो दो सौ पचास रुपये के भी टारगेट्स आपके लिए संभव हैं। और बीएल के लिए टारगेट होगा 225 का, शेयर का भाव है दो सौ ग्यारह रुपए का। ये दो शेयर वैशाली जी की तरफ से। आयुष, आप बताइए, गुड मॉर्निंग, कौन से stocks आपके लिस्ट में हैं?
Very good morning Abhishek and very good morning to all the viewers and the panelist. मेरे यहाँ से दो बाय कॉल रहेंगे। फर्स्ट बाय कॉल होगा मेरा मदरसन पे। अगर हम मदरसन की बात करें तो इसकी डेली चार्ट पे एक फ्लैग पैटर्न का फॉर्मेशन है जिसका ब्रेकआउट सेशन में दे चुका है। कल के सेशन में अपने ओपन इज इक्वल टू का लो था, ब्रेकआउट दिया है अपने ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज का, प्लस एक पॉजिटिव आरएसआई क्रॉसओवर हम देख रहे हैं। तो मुझे लगता है मदरसन को यहाँ से बाय किया जा सकता है फॉर टारगेट वन ट्वेंटी एट। यहाँ पे जो आपको स्टॉप लॉस मेंटेन करना है वन वन सिक्स का रहेगा। सेकंड स्टॉक है मेरा आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल की बात करें तो इसके मंथली चार्ट पे हम दो पैटर्न देख रहे हैं। फर्स्ट है इनवर्स हेड एंड शोल्डर जिसका नेकलाइन ब्रेकआउट ऑलरेडी आ चुका है, प्लस अ पेंडेंट पैटर्न फॉर्मेशन का ब्रेकआउट। तो ये दोनों पैटर्न्स काफी पॉजिटिव और स्ट्रॉन्ग है और मंथली टाइम फ्रेम पे तो काफी स्ट्रॉन्ग है। प्लस स्टॉक ने अपने आपको सारे इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेजेस के ऊपर रखा हुआ है। तो मुझे लगता है आईसीआईसीआई प्रू को यहाँ से बाय किया जा सकता है फॉर टारगेट ऑफ सिक्स फिफ्टी। यहाँ स्टॉप लॉस मेंटेन रखना है फाइव नाइनटी नाइन का।
ठीक है, आईसीआईसीआई प्रू आपका काफ़ी बेहतरीन शेयर है आयुष, और ये मेरे को लग रहा है अच्छे बढ़िया से चल जाएगा। दूसरा आप संवर्धन मदरसन बता रहे हैं ना, एक सौ अट्ठाईस रुपये का टारगेट है, यही शेयर है ना आपका, एक सौ अट्ठाईस का टारगेट है ना आयुष?
एक सौ अट्ठाईस का टारगेट।
ठीक है, डन। तो एक सौ अट्ठाईस रुपये का टारगेट इसका हो गया, एक सौ सोलह का स्टॉप लॉस हो गया। आईसीआईसीआई प्रू कल डेज हाई पे ऑलमोस्ट बंद हुआ है, कल भी एफ एंड ओ के इससे रोल ओवर काफ़ी अच्छा है, नाइन्टी सेवन परसेंट का आपको ध्यान होगा, मैंने कल भी आपको ये बात बताई थी। एक काम करते हैं, किरण से भी जरा उनके ट्रेड ले लेते हैं। किरण जी आपके ट्रेड
सो, दो स्टॉक लेके हम आए हैं
अनम्यूट कर लीजिए किरण जी, ऐसी आवाज़ नहीं आएगी।
जी। सो पहला जो स्टॉक है वो अंबुजा सीमेंट है। अंबुजा सीमेंट में अगर आप देखोगे तो डेली चार्ट के ऊपर एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न है, साथ ही साथ असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न ब्रेकआउट भी है और कहीं ना कहीं मोमेंटम इंडिकेटर भी बुलिश जोन में। कल एक डोजी कैंडलस्टिक पैटर्न हुई थी लेकिन वो ब्रेकआउट के आसपास है, तो लग रहा है कि एक दो दिन में अच्छी खासी रैली हम अंबुजा सीमेंट पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो 620 के आसपास की क्लोजिंग हम लॉन्ग करके जाएंगे, 645 तक के हमारे टारगेट है और 605 है तो स्टॉप लॉस हम मेंटेन करेंगे। नेक्स्ट जो कॉल है वो डॉक्टर लाल पैथ है। यहाँ पे हमने देखा है कि ऑलरेडी नीचे के लेवल से अच्छी खासी एक रिकवरी होने के बाद लास्ट तीन दिन से स्टॉक एक रेंज के अंदर घूम रहा है। कहीं ना कहीं आप इंट्राडे चार्ट्स देखोगे तो एक फ्लैग पैटर्न ब्रेकआउट हमें देखने को मिल रहा है। सो डॉक्टर लाल पैथ लैब बाईस सौ नब्बे के आसपास की क्लोजिंग है, हम लॉन्ग करके जाएंगे। तेईस सौ तीस तक का हमारा टारगेट है एंड बाईस सौ sixty double two six zero as a stop loss हम मेंटेन करेंगे। So Ambuja cement and doctor Lal path हमारे आज के दो प्रिफर्ड पिक रहेंगे।
ठीक है, दोनों बड़े शेयर आ गए। अंबुजा सीमेंट की कल की क्लोजिंग भी ठीक थी और अंबुजा सीमेंट वैसे देखा जाए तो सीमेंट का इस बार रोल ओवर काफ़ी अच्छा है और इसके सभी सेगमेंट, इन केवल यही नहीं बल्कि आप और भी इसके पीयर चेक करेंगे ना, वहाँ पे भी दम है अच्छा। तो अंबुजा सीमेंट किरण की ये कॉल काफ़ी बेहतर लग रही है। और दूसरा डॉक्टर लाल पैथ लैब है, इनका सीजनल प्ले काफ़ी अच्छा मिलता है। लाल पैथ लैब, मेट्रोपोलिस, आपको पता है पिछले तीन चार दिन से काफ़ी अच्छे से मोमेंटम में आए हुए हैं और ये कंटिन्यू करते हैं क्योंकि लिस्टेड कंपनी कम है ना, इनके पीयर्स भी कम है और फिर जो जिसका मार्केट लीडर है वो तो अपने आप में वैसे भी ड्रैग करता जाता है। तो ये डॉक्टर लाल पैथ लैब हो गए, किरण के दोनों कॉल्स हैं। एक बार ज़रा वैशाली की कॉल्स भी दिखाइए और आयुष की कॉल भी वापस से दिखा दीजिए, अगर किसी से कोई मिस हो गई हो तो उसको हम वापस से नोट कर लें ताकि किसी से कोई छूटा हुआ कॉल हो। तो वैशाली ने कहा बी ई एल, सरकारी कंपनीज पे ना ध्यान रखना चाहिए आपको। B H E L, B E L, ये नए तर, कल आप एस जी वी एन भी चेक करना, आपको बहुत बढ़िया ट्रेड एस जी वी एन के अंदर भी कल दिखेगा क्लोजिंग बेसिस पर। तो bharat electronics और दूसरा ट्रेड हो गया Gujarat state fertiliser G S F C जिसको हम कहते हैं, ये वैशाली की तरफ से है। आयुष हमको बता रहे हैं आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल और आयुष की तरफ से मदरसन सुमी, जिसको हम अब मदरसन संवर्धन आप कहते हैं, वो अब शेयर आपकी लिस्ट में एक सौ अट्ठाईस रुपये का टारगेट है। तो ये छः के छः शेयर तीन एक्सपर्ट से आपने देख लिए, कोई शॉर्ट नहीं है, लेकिन सब अलग-अलग तरीके से ये शेयर्स आपके लिए होंगे। खैर एनी हाउ हम थोड़ा और आगे बढ़ जाते हैं और एक काम और करते हैं। कल ना बाजार बंद होने के बाद कंपनीज के क्वार्टरली अपडेट्स आए हैं, तो ये बताने के लिए हमारे साथ मेरी सहयोगी विनी जुड़ रही हैं। ये बता देंगे आपको कि किस किस कंपनीज के क्वार्टरली अपडेट आए और कैसे आए हैं। एक बार पहले ये समझ लेते हैं, फिर stocks एंड न्यूज़ बाद में देखते हैं। विनी गुड मॉर्निंग, बताएँ जरा।
बिल्कुल, तो ओवरऑल क्यू फोर अपडेट्स देखें तो बैंक से जो अपडेट आई हुई है, South Indian Bank, CSB bank और कल करूर वैश्य बैंक के नंबर्स आए थे just before close Q four update के, तो वहाँ पे काफ़ी अच्छे स्ट्रॉन्ग परफॉर्मेंस आई है ये बैंक्स से। नाउ साउथ इंडियन बैंक की बात करें तो वहाँ पे एडवांसेस में वाई ओ वाई बेसिस ग्रोथ देखे अराउंड ग्यारह बारह परसेंट की एडवांस में ग्रोथ हुई है। एडवांसेस है eighty thousand three thirty seven crore पे, डिपॉजिट्स में भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ है ग्यारह परसेंट की ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, और कासा रेशियो है थर्टी टू परसेंट जो है इंक्रीज हुआ है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस देखें तो ट्वेंटी फोर बेसिस पॉइंट से कासा रेशियो भी इंप्रूव हुआ है। सीएसबी बैंक वहाँ पे भी अच्छे नंबर्स थे, डिपॉजिट्स में 21% की ग्रोथ है, कासा ओवरऑल अराउंड दो तीन परसेंट से ऊपर हुआ है और ग्रॉस एडवांसेस में भी 18% की ग्रोथ दिख रही है। उसके अलावा जो नंबर्स आए हुए हैं बैंक्स के अलावा ireda, वहाँ पे भी स्ट्रॉन्ग नंबर्स थे। ireda के ओवरऑल उन्होंने रिकॉर्ड किया है हाईएस्ट एवर लोन सैंक्शन ये एफ वाई ट्वेंटी फोर में, और ओवरऑल बात करें तो लोन डिसबर्समेंट में भी इम्प्रूवमेंट हुई है कंपनी की। लोन डिसबर्समेंट है अराउंड पच्चीस हज़ार करोड़ के आसपास है F Y twenty three twenty four के लिए। लोन बुक में भी 27% की इंप्रूवमेंट दिखी है। भारत डायनामिक्स दूसरी ओर देखिए तो वीक थोड़े नंबर्स आए हुए हैं, सबड्यूडनेस दिख रही है। उन्होंने बोला है कि उनकी जो ओवरऑल ये टाइम जियो पॉलिटिकल टेंशन्स थे, वहाँ पे यूरोप और मिडिल ईस्ट मार्केट में थोड़े कंसर्न्स थे। ऑर्डर बुक फॉर वहाँ पे देखे एफ वाई ट्वेंटी फोर के एंड में तो वो है अराउंड 19,468 करोड़ पे, और शॉली उनकी टर्न ओवर देखें तो 2350 करोड़ है एफ वाई ट्वेंटी फोर के लिए वर्सेस 2489 करोड़, तो डिक्लाइन दिख रही है थोड़ी ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, बट श्योरली वॉच आउट करेंगे इन सब कंपनीज पे क्यू फोर अपडेट के लिए।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया विनी आ, ये पूरे अपडेट्स हमारे सामने रखने के लिए। तो बैंकिंग आज फोकस में रहेगा, साउथ इंडियन बैंक और साथ ही सीएसबी बैंक, एनएमडीसी के भी जो आ, बिक्री आंकड़े आए हैं उसको लेकर स्टॉक में एक्शन दिखेगा। टीवीएस मोटर्स यहाँ पे उम्मीद से बेहतर नतीजे हैं, देखते हैं कि स्टॉक पे क्या कुछ रिएक्शन रहता है। अतुल ऑटो की बिक्री में बहुत ज़्यादा रीड करने को नहीं है, लगभग सपाट बिक्री रही है। वहीं भारत डायनामिक्स के जो टर्नओवर है वो 6% घटता हुआ नजर आया है, तो देखते हैं कि कोई नेगेटिव रिएक्शन होता है या नहीं। पर चलिए अब आगे बढ़ेंगे और अपडेट्स के अलावा ब्रोकरेजेस पे भी रहेगी हमारी नज़र। आज कौन से stocks पे ब्रोकरेजेस की नज़र है, कहाँ पे आई है रिपोर्ट्स, आ, ये भी समझेंगे। पर उससे पहले आइए समझते हैं कि खबरों वाले शेयर्स कौन से हैं। चौथी तिमाही के अपडेट्स के अलावा कहाँ पे आई हैं खबरें, और शरद हमारे साथ जुड़ गए हैं पूरी लिस्ट लेकर। शरद बताइए।
जी बिल्कुल सृष्टि, सबसे पहले ABFRL focus में रहेगा और आज ये स्टॉक ऑफ द डे भी है। यहाँ पे कंपनी जो है अपनी वर्टिकल डीमर्जर करने वाली अपने मुद्रा और लाइफस्टाइल बिजनेस को लेके। अब इम्पोर्टेंटली बता दूं कि ये दो सेपरेट आइडेंटिटीज़ रहेंगे और लिस्ट होंगे और जो शेयर होल्डिंग रहेगी वो एक मिरर करने वाली है। अगर आप एक शेयर होल्ड करते हैं ABFRL का तो आपको मधुरा लाइफस्टाइल का भी एक शेयर मिलेगा। अभी इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि जो मधुरा फैशन का जो बिजनेस है जिसमें एलन सोली, लुई फिलिप जैसे बड़े ब्रांड्स आते हैं, यहाँ पे रिटर्न रेशियोज अच्छे देखने मिलते हैं, कैश फ्लो पॉजिटिव है और इम्पोर्टेंटली टू थर्ड ऑफ रेवेन्यू मतलब 60% से ज़्यादा का रेवेन्यू का कंट्रीब्यूशन जो है इसी सेगमेंट से आता है। तो इसके कारण जो दूसरा कंपनी आएगा उसमें वैल्यू अनलॉकिंग देखने मिलेगा। हालांकि आज इस न्यूज़ के कारण स्टॉक में थोड़ी प्रेशर देखने मिल सकती है। ऑफकोर्स 2015 में कंसोलिडेशन की भी बात हुई थी जो कंपनी ने किया था, तो ऑफकोर्स तो बहुत सारी कॉर्पोरेट चेंजेस जो है देखने मिल रहे हैं ABFRL में। अब हम बात करेंगे कुछ अहम ब्लॉक डील्स के जो हुए हैं, लेकिन याद रखिए ये छोटे कंपनीज हैं, लेकिन यहाँ पे अच्छी इंस्टीट्यूशनल मनी फ्लो आई है, उसके कारण री रेटिंग होता है जनरली जब ऐसा देखा जाता है। सैट इंडस्ट्रीज़ मार्केट कैप हज़ार करोड़ का है लगभग, लेकिन फ्रांस की एफ आई सोसाइटी जनरल ने 0.6% स्टेक ली है। वही विजया डायग्नोस्टिक के बारे में बात करें तो कोटक म्यूचुअल फंड ने जो है ऑलमोस्ट 0.8% स्टेक ली है, जहां पे प्रमोटर्स जो है सेलर्स थे। एसोसिएट अल्कोहल एक टाइप से आप कह सकते हैं 900 करोड़ की मार्केट कैप है, लेकिन इंपॉर्टेंटली उनको कंट्री लिकर की लाइसेंस मिली है मध्य प्रदेश में और लगभग 180 लाख लीटर का जो है उनका एनुअल कैपेसिटी रहने वाला है। हमारा आखिरी स्टॉक रहेगा uflex. यहाँ पे कंपनी ने अपनी कमर्शियल ऑपरेशन जो फिल्म प्रोडक्शन यूनिट की है रशिया में, जिसका इंस्टॉल कैपेसिटी 18,000 मैट्रिक टन है एक साल का, वो अब शुरू हो चुकी है। तो ये पांच अहम stocks है जो आपको खबरों के दम पे अपने रडार में रखना चाहिए।
शरद, ये पूरी लिस्ट सामने रखने के लिए तो कई सारे stocks हैं जिन पे दिख सकता है एक्शन पर। दो बैंकिंग stocks जिनके फिलहाल अपडेट्स आए हैं वैशाली, वो हैं साउथ इंडियन बैंक और सीएसबी बैंक। ये दोनों से ही आपसे समझना चाहेंगे कि कैसे दिख रहे हैं ये चार्ट्स पे, क्योंकि साउथ इंडियन बैंक के जो डिपॉजिट्स हैं उनमें लगभग 11 परसेंट की बढ़त हुई है, वहीं सीएसबी बैंक के डिपॉजिट्स में लगभग 21 परसेंट की बढ़त हुई है। वहीं दोनों की लोन ग्रोथ देखें तो 11 से 18 परसेंट लोन ग्रोथ भी उनकी चौथी तिमाही में बढ़ती हुई नजर आई है। तो आंकड़े तो खराब नहीं है, पर क्या आज स्टॉक में और भी चाल देखने को मिल सकती है ऊपरी साइड पे?
I would think so actually जिस तरह से चार्टिकल फॉर्मेशन हो रहा है, कल भी हमने देखे दैट वॉल्यूम पिकअप अच्छा सा है और आफ्टर अ ब्रीफ कंसोलिडेशन एक uh, अच्छी सी स्ट्रेंथ दोबारा दिख रही है। So starting with South Indian Bank I think 26 का एक अच्छा सा सपोर्ट बन रहा है एंड एक ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी बन सकती है towards a target of 30 31। अगर ये 30 31 के ऊपर सस्टेन रहता है तो I think it's ready for the next target of 33 35। और सिमिलरली आप सीएसबी बैंक की बात करें तो आई थिंक इसमें भी अच्छा सा करेक्टिव मूव आ चुका है। I mean we see high of 422 और अब फिलहाल हम देख रहे हैं दैट 330 जो 200 डे मूविंग एवरेज का सपोर्ट था वहीं से हम देख रहे हैं एक रिवर्सल। और कल भी जैसे कि हम मूवमेंट देख रहे हैं I think it's ready for 380 to 400 दोबारा ये टेस्ट कर सकता है। इसके लिए स्टॉप लॉस रखना आवश्यक है। 350 will be the stop loss for CSB bank.
Okay okay, तो दोनों ही stocks पे पॉजिटिव नजरिया और साथ ही जो लेवल्स आपको ध्यान में रखने हैं वो भी आपको वैशाली ने बताए। बट इसके अलावा आज एनएमडीसी पे भी रहेगी नज़र। क्यों? क्योंकि कंपनी ने जो चौथी तिमाही में अपडेट्स जारी किए हैं उनमें उनके प्रोडक्शन और बिक्री दोनों में ही गिरावट इस महीने देखने को मिली है। इनके प्रोडक्शन में लगभग तेरह परसेंट की गिरावट रही है, वहीं बिक्री में अट्ठारह परसेंट की गिरावट हमने देखी है। और कहीं ना कहीं देखें तो पूरे मेटल की चाल में एनएमडीसी एक अंडर परफॉर्मर रहा है और इसके पीछे की वजह भी है। हम आपको कुछ दिनों पहले ही बता रहे थे कि कंपनी आयरन ओर बनाती है, तो जितने भी मेटल्स हैं, बेस मेटल्स, उनके प्रोडक्शन में इसका इस्तेमाल होता है। तो कई सारे बेस मेटल्स जैसे कि कॉपर, इन सब में एक अच्छी चाल देखने को मिल रही है, इनके प्राइजेस बढ़ रहे हैं। बट उसके विपरीत आयरन ओर के जो प्राइजेस हैं वो कम हो रहे हैं और इसीलिए एनएमडीसी में बहुत अच्छा ऊपर की साइड एक मोमेंटम नहीं हमने देखा है। पर किरण, एक बार आपसे स्टॉक चेक लेंगे क्योंकि यहाँ पे कल हमने देखा था शानदार तेजी थी सभी अन्य मेटल काउंटर्स के साथ, बट आज क्या कोई रिवर्सल आते हुए हम देख सकते हैं या फिर कल की कैंडल के बाद भरोसा फिर से आ गया है एनएमडीसी पे?
सो ओवरऑल एनएमडीसी की अगर हम बात करें तो स्टॉक में रिसेंटली हमने करेक्शंस देखा था 240 के लेवल्स जो उसने हाई बनाए थे वहां से 190 तक आया। अब 190 के आसपास उसने 100 डेज मूविंग एवरेज का सपोर्ट लिया। स्टॉक कंसोलिडेट हो रहा था लास्ट छह सात दिनों से, एक रेक्टेंगल पैटर्न बना रहा था। अब कल हमने देखा है कि जिस तरह का एक फॉलो बाइंग आया है, रेक्टेंगल पैटर्न ब्रेकआउट है, तो जब तक ये स्टॉक 200 के ऊपर है डेफिनेटली मुझे लग रहा है कि कोई भी डिप आता है या करंट मार्केट प्राइस हमें लॉन्ग करना चाहिए। 200 का आप एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखें और जिस तरह के चार्ट पैटर्न है ऊपर में 225 तक के टारगेट और जैसे ही 225 क्रॉस होता है उसके बाद 250 तक के भी टारगेट एक्सपेक्टेड है। तो मेरे हिसाब से डेफिनेटली 200 के स्टॉप लॉस के साथ हमें लॉन्ग करना चाहिए।
ठीक है, तो एनएमडीसी को लेकर आपके लिए लेवल्स बताए गए हैं, पर चलिए अब आगे बढ़ेंगे और समझेंगे कि कौन से हैं वो बड़े ट्रेंड्स जहां पे आपको रखनी है नज़र। रुख करेंगे हमारे अगले सेगमेंट का, निकुंज की नज़र। तो वो हमारे साथ ET Now और ET Now Swadesh के editor in chief Nikunj Dalmia जुड़ चुके हैं। Nikunj, a very good morning. तो सबसे पहले तो आपसे मार्केट्स पे ही समझना चाहेंगे, क्योंकि देखिए Nifty ने कल ऑल टाइम हाई लेवल छुआ था, पर साथ ही साथ रैली देखें तो gold all time high level पे है, बिटकॉइन की रैली रुकने का नाम नहीं ले रही है। इन सभी सिनेरियोज को कैसे जोड़े, क्योंकि एक जगह रिस्कियर एसेट्स बहुत ज़्यादा परफॉर्म कर रहे हैं, एक जगह रिस्क ऑफ एसेट्स परफॉर्म कर रहे हैं, कैसे इनको सम अप किया जाए और ऐसे में एक रिटेल इन्वेस्टर को अपने आप को कैसे प्लेस रखना है?
देखिए, सबसे पहले अगर हम देखें मार्केट के अंदर, मार्केट के अंदर जो कमबैक आया है, एटलीस्ट इसने सबको सरप्राइज़ करा है। मुझे तो सरप्राइज़ ही करा था। मार्केट ज़रूर हमें लग रहा था कि एक करेक्शन ड्यू था जो मार्च में आया, उसके बाद लग रहा था कि मार्केट के अंदर रेंज बाउंड मूवमेंट रहेगा और small and mid cap stocks के अंदर इतना उछाल नहीं आएगा, मगर ऐसा नहीं हुआ। ऐसा क्यों नहीं हुआ पहले वो समझते हैं, तो हम समझेंगे कमबैक के कारण तो हमें शायद आगे का रुख भी समझ में आ जाएगा। मार्च महीने में सबको लग रहा था कि मार्केट के अंदर स्ट्रॉन्ग रेगुलेटरी एक्शन आएगा। रिजर्व सेबी चेयरपर्सन ने जो बोला था कि small and mid cap stocks को लेकर के वो चिंतित हैं, स्मॉल कैप stocks को लेकर के म्यूचुअल फंड्स को स्ट्रेस स्ट्रेस टेस्ट करना पड़ा, तो उसकी वजह से जो मार्केट में एक्सेसेस थे और मार्केट में जो पोजीशनिंग थी वहाँ पर एक डर सा आ गया था। मगर ET now, ET now Swadesh ने एक स्टोरी ब्रेक करी कि भाई मार्केट के अंदर रेगुलेटरी एक्शन की ज़रूरत नहीं है, सरकार उसके खिलाफ है, और उसके उसी दिन मार्केट के अंदर हमने देखा स्मॉल कैप stocks के अंदर उछाल आना चालू हुआ। तो एक कारण था कि रेगुलेटरी फियर मार्केट से कम हो गया है कि रेगुलेटरी एक्शन आएगा। दूसरा, ग्लोबल मार्केट्स ने हमें अच्छा खासा सपोर्ट दिया है, भले वो बिटकॉइन में हो, भले ही वो गोल्ड में हो, भले ही वो इक्विटीज़ के अंदर हो। तो ग्लोबली इस समय कोई बहुत बड़ा बहुत बड़ी समस्या नहीं आई है, कोई बहुत बड़ा नेगेटिव अंडर करंट नहीं है, जिसकी वजह से जो फाइनेंशियल मार्केट का फ्रेमवर्क है वह ठीक है। तीसरा, हमने मार्च महीने में देखा था तीन या चार बड़ी ब्लॉक डील्स हुई थी। आईटीसी की ब्लॉक डील हुई थी, टीसीएस की ब्लॉक डील हुई थी, इन इसके अंदर ब्लॉक इंडिगो में ब्लॉक डील हुई थी, तो तीस पैंतीस हज़ार करोड़ रुपया सात आठ दिन के अंदर गायब हो गया था। अब वो स्टेबल हो चुका है बिकॉज फ्लोज वापस आने लगे हैं। और चौथा, अगर आप देखें कि तो जो क्वार्टरली नंबर्स आपके आ रहे हैं, रियल एस्टेट के कुछ नंबर्स आए हैं, ऑटो डिस्पैच नंबर्स कुछ आए हैं, कुल मिलाकर के जो न्यूज़ फ्लो रहा है वह भी नेगेटिव नहीं रहा है। तो मार्केट जहाँ पर बह था, जिसकी वजह से शॉर्ट सेलिंग हुई, स्टेबिलिटी और रेगुलेटरी एक्शन नहीं हुआ उसके बाद उसके बाद हमने देखा शॉर्ट कवरिंग, शॉर्ट सेलिंग के बाद शॉर्ट कवरिंग हुई है। अब देखना पड़ेगा कि मार्केट में क्या लॉन्ग बायस आता है। मेरा यह मानना है कि मार्केट के अंदर बहुत लंबी छलांग तो नहीं लगेगी, क्योंकि मार्केट के अंदर ऐसा कोई अप्रैल के अंदर बड़ा ट्रिगर या न्यूज़ फ्लो नहीं है और इलेक्शंस को लेकर के मार्केट में आजकल का माहौल बना रहेगा, मगर मार्केट का जो ट्रेंड रहेगा वो ऊपर की तरफ रहेगा। तो ख़राब दिन में लें और आपको अच्छे दिन अच्छी रैली के अंदर थोड़ा कैश आउट करें अगर आप ट्रेडर हैं तो। अगर आप इन्वेस्टर हैं तो साहब इस स्टॉक इस मार्केट के अंदर अभी भी बेहतरीन ऑप्शंस हैं, उन पर नज़र बना के रखिए।
Nikunj sir, good morning. Triggers तो नहीं है वाकई अगर इलेक्शन को छोड़ दें तो, लेकिन कहीं ना कहीं गर्मियों ने निकुंज सर दस्तक दे दी है। अब तो दिल्ली में, एनसीआर में भी गर्मियाँ महसूस की जा सकती हैं। और आईएमडी का जो फोरकास्ट आया है कि अप्रैल से जून में अल नीनो की जो स्थिति है बनी रहेगी, तापमान जो रहेगा वो सामान्य से ज़्यादा रहेगा। तो कहीं ना कहीं जो कूलिंग सेगमेंट वाले जो शेयर होते हैं, इसके अलावा पावर वाले जो शेयर होते हैं, डेयरी वाले शेयर होते हैं, ये फ्लेवर में रहते हैं। आपका अनुमान सर क्या कहता है कि इस सेगमेंट पर अगले दो से तीन चार महीने के लिए थोड़ा सा कुछ कुछ सिलेक्टिव मौके बन सकते हैं यहाँ पर?
अभिषेक, देखिए ये जो हीट वेव है, हीट वेव ग्लोबल वार्मिंग की वजह से हम बोलें या फिर हम वेदर के पैटर्न चेंजेस बोलें, हीट वेव की जो इंटेंसिटी है वह हर साल बढ़ रही है और we in a sense need more comfort now from heat wave. एक ज़माना आता था जब हिंदुस्तान के अंदर गर्मी आती थी तो बिजली नहीं होती थी, बिजली होती थी आती थी तो आपके घर में कूलर नहीं होता था। अब वह ज़माना बदल चुका है। हीट वेव के दो प्रमुख, अगर वेदर चेंज के दो प्रमुख फॉल आउट हो सकते हैं। Are we in for good monsoon this year? यह बोलना बहुत अभी मुश्किल है कि मानसून ख़राब होगा, बिकॉज आईएमडी ने ऐसा कुछ नहीं बोला है। आईएमडी ने यह भी बोला कि जो मानसून का जो लॉन्ग टर्म रेनफॉल का नंबर रहेगा उसके आसपास रहेगा। So from an market stand point, ज़बरदस्त गर्मी को लेकर के क्या वेदर पैटर्न इतने ज़्यादा चेंज होंगे कि we are for a bad monsoon, वह भी नहीं लगता, तो कोई चिंता का विषय नहीं है। दूसरी अगर बात करें तो अगर गर्मी आती है तो क्या चेंज आ सकता है। हम एक ह्यूमन बिहेवियर की बात करते हैं, क्योंकि अब इलेक्ट्रिसिटी की, की अवेलेबिलिटी ज़्यादा है। आप अब फ्रिज हो या फिर एयर कंडीशनिंग हो आप उसको ईएमआई पे खरीद सकते हैं तो अफोर्डेबिलिटी आपकी ज़्यादा है। तीसरी, गर्मी से इमीडिएट राहत करने के लिए भले वो आइसक्रीम की अफोर्डेबिलिटी हो, भले कोल्ड ड्रिंक की अफोर्डेबिलिटी हो, वो ट्रेंड हम देख रहे हैं चल रहा है। तो कुल मिलाकर के मुझे लगता है अगर एक्सेस हीट वेव आएगी तो इस समय भले वो एयर कंडीशनिंग के stocks हों, भले ही वो ऐसे यू नो कंपनीज के प्रोडक्ट्स हों जहाँ से आपको, जहाँ पर आप को गर्मी से राहत मिल सकती है, उस पूरी पूरी कैटेगरी में नज़र ज़रूर रखिए। हालांकि बहुत ज़्यादा लिस्टेड प्लेस नहीं है, एयर कंडीशनिंग की तीन या चार कंपनीज़ हैं, एफएमसीजी कंपनीज़ हैं जिनके अंदर आप देखें कि जिसके अंदर यू नो हीट बेनिफिशरी के प्रोडक्ट्स हैं, वो बहुत ज़्यादा कंपनीज़ नहीं हैं। तो अगर जो टॉप ऑफ द माइंड मेरे नाम आ रहे हैं वह आते हैं वोल्टास, ब्लू स्टार, कुछ मिलाकर के वरुण बेवरेजेस जो पेप्सी की बॉटलिंग कंपनी है, अगर आप देखें तो हैवल्स जिसके अंदर लॉयड का एयर कंडीशनिंग बिजनेस है, तो बहुत ज़्यादा इसके अंदर डायरेक्ट प्लेस नहीं है। मगर मेरा ये मानना है कि rather than only looking at cooling stocks you should also look at power stocks, because India के अंदर जो एयर कंडीशनिंग का पेनिट्रेशन है वह कम है, वो बढ़ रहा है। लास्ट ईयर और इस ईयर के अंदर भी बढ़ेगा और आने वाले तीन चार साल में भी बढ़ेगा। तो इनडायरेक्टली अगर आपको इस पूरे थीम पे देखना है तो rather than buying the first beneficiaries which is like a Blue Star और वोल्टास और an Havells, I think somewhere you should look at power utilities because they would also benefit. Because अगर आपको हीट से राहत चाहिए, गर्मी से राहत चाहिए तो आपको एयर कंडीशनिंग चलाना पड़ेगा और एयर कंडीशनिंग के लिए आपको बिजली की ज़रूरत पड़ेगी।
बिजली की ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए आपको पहली नज़र पे तो बिजली वाले ही शेयर्स ध्यान में रखने चाहिए, कूलिंग वाले बाद में, पहले बिजली वाले, बिजली होगी तो कूलिंग भी होगी। खैर इसको लेकर हमने एक खास शो भी प्लान किया, आप साढ़े बारह बजे देखेंगे गर्मी के कूल stocks, जैसी खबर निकल के आई तो शेयर्स एक्टिव हो जाते हैं, थोड़ा रिएक्शन देते हैं, वो मौका आपके हाथ से ना चूक जाए आप, इसलिए साढ़े बारह बजे हमारी खास पेशकश होगी। पूरा एनालिसिस इस गर्मी और गर्मी के इतर जो भी होगा वो सब कुछ हम आपके सामने रखने की कोशिश करेंगे। निकुल सर, मैं थोड़ा प्री मेच्योर होकर आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ। एक्चुअली मैं इस बार की अर्निंग्स अभी शुरू नहीं हुई है, लेकिन आप थोड़ा गाइड कर सकते हैं कि किसकी अर्निंग्स ज़्यादा अच्छी आएगी और किसकी सो सो आएगी या ठीक ठीक आएगी?
देखिए, अर्निंग सीजन को लेकर के अच्छी बात यह है कि बहुत ज़्यादा उम्मीदें नहीं हैं। अगर वो अप्रैल में करेक्शन नहीं आया होता, मार्च में करेक्शन नहीं आया होता, तो मैं ज़रूर बोलता कि अर्निंग सीजन के पहले मार्केट काफ़ी हैवी है। मगर मार्केट इस समय हालांकि लेवल्स ऑल टाइम हाई के हो चुके हैं, मार्केट की जो अंडरलाइंग पोजीशनिंग है, डिम्पी आपका मैं डेटा सुबह देख रहा था, आपने जो आप जो बेहतरीन डेटा शेयर करते हैं, एफ एन ओ पोजीशंस लाइट हैं। इस समय मार्केट अर्निंग सीजन को लेकर के बहुत ज़्यादा उम्मीदें लगा करके नहीं बैठा है। मगर पहला लेग जो आएगा सबसे पहले एज ऑलवेज IT आएगा। नेक्स्ट फ्राइडे को इन्फोसिस और टीसीएस दोनों के नतीजे एक ही दिन में आने वाले हैं। इन्फोसिस के अंदर एक और ट्रिगर है, उनको एक टैक्स रिफंड की बात चल रही है, क्या उस पर क्लैरिटी आएगी? क्या टीसीएस तीन या चार क्वार्टर के खराब अंडर परफॉर्मेंस के बाद नतीजे टीसीएस के अच्छे नहीं रहे हैं, क्या एक गाइडेंस हमें मिल सकती है कि भी डबल डिजिट ग्रोथ आ सकती है वापस? एक्सेंचर के नंबर के बाद आईटी से उम्मीद कम है, मगर क्या टीसीएस कुछ अच्छी बातें बता सकता है, क्या इन्फोसिस हमें बता सकता है दैट वो इंडस्ट्री बीटिंग रिटर्न्स पे आ सकता है? तो जो, जो जो फर्स्ट लेग ऑफ नंबर्स रहेंगे वो आईटी के रहेंगे। सेकंड लेग ऑफ नंबर्स जहां पर मुझे लगता है कि इस समय आपको उम्मीद, यू नो, जहां पर एक्सपेक्टेशंस सरप्राइज की ज़्यादा हो सकती है, वह मुझे लगता है पावर एंड पावर पीएसयूज। वहाँ पर पिछले क्वार्टर के अंदर हमने देखा था कि डिमांड अच्छी थी, वहाँ पर हमने देखा था रॉ मटेरियल प्राइसिंग की जो की प्रॉब्लम थी वह भी ख़त्म हो चुकी थी। प्राइवेट बैंक्स मुझे अभी भी लगता है कि हालांकि hdfc bank के लास्ट तिमाही के नतीजे अच्छे नहीं थे, इस तिमाही में भी ज़्यादा उम्मीद नहीं है, मगर पीएसयू प्राइवेट पीएसयू बैंक्स में मुझे लगता है कि नतीजे अच्छे आएंगे। एक पॉकेट और है जहां पर मुझे लगता है कि नतीजे काफ़ी अच्छे आ सकते हैं, वह फिनटेक और कंज्यूमर टेक। पेटीएम को अब हटा दीजिए, वो एक स्पेशल सिचुएशन स्टॉक है, मगर आप जोमेटो की बात करें, पॉलिसी बाज़ार की बात करें, डिलीवरी की बात करें, अगर आप वो न्यू टेक कंपनीज की बात करें तो मुझे लगता है वहाँ पर नतीजे अच्छे आ सकते हैं।
निकुंज सर, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। अच्छा लगा आपसे बातचीत करके और अलग अलग मुद्दों पर हमने आपसे फिर से बातचीत की और सभी चीज़ें आपने बहुत अच्छे से हमारे सामने रखी हैं। बहुत शुक्रिया sir, thank you very much. आगे बढ़े, जरा ब्रोकिंग हाउसेज के रिपोर्ट्स आपके सामने रखना बाकी रह गया है। आठ बज के सैंतालीस मिनट हो चुका है, थोड़ा सा हम आज लेट है लेकिन ज़्यादा भी नहीं है। रखते हैं पूजा को अपने सामने और आपके सामने रखती है वो ब्रोकिंग हाउसेज की रिपोर्ट्स। पूजा, गुड मॉर्निंग, बताइए आज की रिपोर्ट्स कौन सी है?
जी गुड मॉर्निंग। शुरुआत सबसे पहले आदित्य बिरला कैपिटल से करेंगे। मैक्वायरी की रिपोर्ट आई है यहाँ पर, आउट परफॉर्म की रेटिंग देख रहे हैं, लक्ष्य है दो सौ तीस रुपये प्रति शेयर का। इनका कहना है कि मजबूत अर्निंग और लोन ग्रोथ का अनुमान है आने वाले समय के लिए। लेंडिंग और सेविंग्स कारोबार में ग्रोथ बढ़ने की संभावना है। अदानी पोर्ट्स पर सिटी की रिपोर्ट आई है, खरीदारी की राय के साथ सत्रह सौ अट्ठावन रुपये प्रति शेयर का लक्ष्य ये देख रहे हैं और इनका कहना है कि चौथी तिमाही में वॉल्यूम ग्रोथ मजबूत रहेगी, कामकाजी मुनाफा भी काफी स्ट्रांग रहने का अनुमान है। डीमार्ट पर सीएलएसए की रिपोर्ट आई है। डीमार्ट को लेकर हाल फिलहाल में काफी सारी खबरें भी आ रही हैं, पॉजिटिव रिपोर्ट्स भी निकल कर आ रही है और आज सीएलएसए ने जो टारगेट है वो 5307 से बढ़ाकर पचपन सौ चौदह रुपये प्रति शेयर का दिया है। खरीदारी की राय बरकरार रखे हुए हैं और इनका कहना है कि तिमाही आधार पर रिकॉर्ड स्टोर्स खोले, पांच नए स्टोर्स के साथ कुल 21 स्टोर्स खोले हैं तिमाही दर तिमाही अगर देखेंगे तो, तो ये काफ़ी पॉजिटिव है एवेन्यू सुपरमार्ट्स के लिए। आखिर में डिफेंस शेयरों पर आज नजर रखिए। जेफरीज काफ़ी, जेफरीज की एक बुलिश रिपोर्ट आई है। उनका कहना है कि एफ वाई ट्वेंटी थ्री से थर्टी के बीच सालाना इंडस्ट्री ग्रोथ तेरह परसेंट होने की संभावना है और एक्सपोर्ट में इक्कीस परसेंट की औसत ग्रोथ देखने का अनुमान है। उसी कारण बीईएल पर जेफरीज ने अपना टारगेट बढ़ा दिए हैं, दो सौ पच्चीस से बढ़ाकर दो सौ साठ का कर दिया है। एचएएल पर भी खरीदारी की राय मेंटेन रखे हुए हैं, लक्ष्य तीन हज़ार नौ सौ रुपये प्रति शेयर का और डेटा पैटर्न पर भी जेफरीज ने खरीदारी की राय दी है तीन हज़ार पाँच सौ पैंतालीस रुपये प्रति शेयर के लक्ष्य के साथ।
ठीक है, ये कुछ एक ब्रोकिंग हाउसेस की रिपोर्ट थी जो पूजा ने आपके सामने रख दी है और आप इसमें सभी शेयर्स को जहाँ जहाँ भी रिपोर्ट आई आपने नोटिस कर लिया होगा। खैर बासठ पॉइंट की गिरावट अभी भी आपको दिख रही है गिफ्ट Nifty पर। कल करीब इतने पॉइंट्स की बढ़त आपको दिख रही थी। तो आज जब आप ओपनिंग चेक करना ना तो फिर ये चेक करना कि हम इतने पॉइंट पे गिर रहे हैं, खुल के खुलते हैं या फिर कहीं और ज़्यादा। कल आप इससे डबल खुले थे पॉजिटिव होके, तो आज नेगेटिव भी ज़रूर चेक करना। ये पॉइंट मेरे मन में था इसलिए मैंने लगातार आपको ये बात नोटिस करा तो बता भी रहा हूँ। खैर आगे बढ़ते हैं, कुछ एक खबरों वाले शेयर्स के साथ मैं शुरुआत करता हूँ। विजय डायग्नोस्टिक, एक बार वैशाली आप इस शेयर को चेक करेंगे, ये शेयर आपको ठीक लग रहा है। कोटक म्यूचुअल फंड ने 0.8 परसेंट की होल्डिंग बढ़ाई है इसमें।
तो आई थिंक यस बहुत लंबा सा कंसोलिडेशन हुआ है और कल आफ्टर लॉन्ग टाइम एक क्लस्टर ऑफ मूविंग एवरेज के ऊपर एक ये स्टॉक आ चुका है। तो आई थिंक यस मुझे पॉजिटिव लग रहा है। 676, 678 है नियर टर्म हर्डल, एक बार वो क्रॉस करता है तो फिर 700 के भी टारगेट्स मिल सकते हैं।
ठीक है, डन। तो आप ये कह रहे हैं कि इसमें और टारगेट भी ऊपर के भी आ सकते हैं। अभिषेक जैन भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, फंडामेंटल एनालिस्ट हैं। अभिषेक, कल आपने ना एक चीज़ और यूनिक नोटिस की होगी, कल काफ़ी सारे एक्सपर्ट्स ने एक्चुअली मेरे को नोटिस करवाया। आप अल्कोहल वाले शेयर्स देखिए, सोम डिस्टिलरीज, यूबीएल और ग्लोबल स्पिरिट्स। आज एक खबर आई है एसोसिएट अल्कोहल्स को लेकर कि उनको भी मध्य प्रदेश में लाइसेंस मिल गया है सप्लाई करने का लिकर का। ये लिकर वाले stocks ठीक है क्या? आपको मालूम है ना इलेक्शंस चल रहे हैं, मैं कोई डायरेक्ट कोरिलेशन नहीं जोड़ रहा, बट ऐसा होता है, ऐसा होता ही आया है, दिख रहा है। तो एक बार जरा आपकी रिकमेंडेशन, अगले दो महीने के लिए शेयर ठीक है सारे?
हाँ, अगले दो तीन महीने के लिए भी अच्छे हैं और लाइक सम ऑफ द जैसे एसोसिएट अल्कोहल और जो दूसरी कंपनीज है, इन्होंने आज जैसे एसोसिएट अल्कोहल का सिर्फ अल्कोहल ही नहीं बिजनेस है, इसका एथेनॉल का भी इसने एक बड़ी लार्ज कैपेसिटी लगाई है राइट नाउ ईएनए की, तो वो एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। तो और ये बेसिकली जो एथेनॉल बनाते हैं वो not the sugar but grain based alcohol बनाते हैं, जहाँ पे ग्रेन प्राइसेस अब सबसाइड हो गई है राइट नाउ, राइस की अवेलेबिलिटी मच बेटर है राइट नाउ, तो वो इनके लिए एक बहुत बड़ा पॉजिटिव है आई थिंक। और ये अभी वैल्यूएशन वाइज भी फॉरवर्ड अर्निंग्स पे देखेंगे तो, तो अगले दस ग्यारह टाइम पे आज की तारीख में अवेलेबल है एफ वाई ट्वेंटी सिक्स। तो आई थिंक डेफिनेटली ये स्टॉक आप रडार पर रख सकते हैं। और इलेक्शन का तो obviously there is some indirect benefits जो आप बोल रहे हैं वो रहेगा। मेरे को लगता है UBL is one stock where जहाँ पे अभी हीट वेव भी चल रहा है and people drink beer, as I talk to my friends there, so obviously there's a, it's going to be a one more beneficiary going forward.
ठीक है, आप यूबीएल भी कह रहे हैं, एसोसिएट भी कह रहे हैं और आपने ये भी बताया कि सिर्फ लिकर में नहीं है बल्कि तो एथेनॉल में भी है और दोनों शेयर्स बकायदा डेज हाई पे बंद हुए। आज एसोसिएट अल्कोहल्स में तो बकायदा खबर भी है जो हमने आपके सामने।
हमारे साथ जुड़े हुए हैं और उनके साथ हम चर्चा भी कर रहे हैं। और एक बार अभिषेक आपके पास आना चाहेंगे, आज जितने भी Aditya Birla group of stocks हैं वो फोकस में रहेंगे, हालांकि दो अलग-अलग खबरों के चलते। आ, सबसे पहले तो एक बार आपसे ABFRL पे राय जानना चाहेंगे। आ, कैसे देख रहे हैं आप ये डीमर्जर जो कंपनी ने अनाउंस किया है कि जो मदुरा फैशंस है इसको ये डीमर्ज करके एक अलग लिस्टेड एंटिटी बनाएंगे, वन इज टू वन का रेशियो इन्होंने डिसाइड किया है। आ, क्या किस तरीके की वैल्यू अनलॉकिंग हो सकती है और इससे शेयर होल्डर्स को कुछ फ़ायदा आने की उम्मीद है और जिनके पास ऑलरेडी है ये काउंटर उनको क्या करना चाहिए?
डेफिनेटली अगर आप देखेंगे जो पावर ब्रांड्स आप कहते हैं ABFRL सेगमेंट के, जो Louis Philippe, Van Heusen, Allen Solly, Peter England, वो सब यही इसी के पार्ट है मदुरा के, which is a relatively much higher margin business. और एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो ABFRL इन्वेस्टर्स के साथ होता था कि कंपनी बहुत सारा पैसा नए इन्वेस्टमेंट में लगती थी, नए इन्वेस्टमेंट जैसे अभी ज्वेलरी बिजनेस में जा रही है और दूसरे अदर बिजनेसेस में जो कंपनी कर रही है राइट नाउ, नए ब्रांड खरीदती थी उस पे चला जाता था। तो उस कारण से कंपनी की जो एक्चुअल प्रॉफिटेबिलिटी और कैश फ्लोज वगैरह नहीं दिखते थे। रिटर्न रेशियोज अगर आप जैसे बात करेंगे मदुरा फैशन की तो it's much superior than peers right now. I think ये एक बहुत बड़ा हो जाएगा right now for the investor like someone who wants to play on a much better company. I think it will be a big value unlocking. एक चीज और देख सकते हैं कि मदुरा फैशन अभी आ, इसमें जो है अगर आप देखेंगे तो जो अभी जो नए इन्वेस्टमेंट है कंपनीज के, जैसे कंपनी ने रिबॉक में अभी रिसेंटली हिस्सेदारी ली, वो ABFRL के पास रहेंगे, बट वो अभी प्रॉफिटेबल नहीं है। और ये जो कंपनी है इन्होंने कंपनी ने आई थिंक 25 साल पहले ली थी और इसको एक काफी अच्छा आज की तारीख में इंडिया की की कंपनीज है राइट नाउ। तो एक ये बड़ी वैल्यू अनलॉकिंग आई थिंक मेरे को लगता है ये हो सकती है। और इस कंपनी के बैलेंस शीट स्ट्रॉन्ग रहेगी, अगर आगे जाके इनको फंड रेज भी करना है तो मदुरा फैशन में आराम से अच्छे वैल्यूएशन पे और अच्छे उस पे किया जा सकता है।
रेस की बात तो चल रही है पर वो शायद ABFRL में हो। और साथ ही अभिषेक बहुत बहुत शुक्रिया, आपने पूरी तरीके से सामने रखा कि मदुरा फैशंस क्या कुछ करती है, किस तरीके की बैलेंस शीट है और उनका मानना है कि एक बड़ी वैल्यू अनलॉकिंग है और मदुरा फैशंस पे भरोसा ज़्यादा है फिलहाल। पर दूसरा इस इसी ग्रुप का काउंटर जो आज फोकस में रहेगा वो है एबी कैपिटल। वैशाली, एक बार इस पे आप चार्ट चेक करके बताइए क्योंकि यहाँ पे मैक्वेरी की रिपोर्ट आई है, कई सारे पॉजिटिव ट्रिगर्स के साथ साथ दो सौ तीस रुपए के टारगेट्स दे रहे हैं। कल भी हमने स्टॉक में एक ज़बरदस्त चाल देखी थी, बट इस रिकवरी में आपका कितना भरोसा है और आज के लिए कौन से लेवल्स ध्यान में रखें?
एक्चुअली टू कंफर्म दिस, मुझे लग रहा है मैं मंथली uh, चार्ट से डिसेंड होके अभी देख रही हूँ। I think long term trend is very intact, so I think ये लेवल पे इट लुक्स क्वाइट प्रॉमिसिंग। 170 के सपोर्ट के साथ फिलहाल तो हम देखेंगे ट्रेडिंग टारगेट 190, 195। एक बार वो लेवल्स क्रॉस करके सस्टेन करता है तो फिर I think it's ready to retest around 200 levels. उसके बाद देखते हैं we can have a relook, but I think I will go step by step because फिलहाल इट्स जस्ट रिकवरिंग, एक बाउंस बैक आने की uh, एक हिंट दे रहा है। So I think 200 will be the main trigger point.
ठीक है, <clears throat> दो सौ रुपये पर नजर है आदित्य बिरला कैपिटल, एक सौ इक्यासी रुपये पिचासी पैसे का इसका भाव है फिलहाल। लेकिन एक और शेयर, उस पर आयुष आपसे एक टेक्निकल व्यू चाहेंगे, वो है अडानी पोर्ट्स का। लगातार हमने अच्छी तेजी देखी है और सिटी की एक बहुत अच्छी रिपोर्ट आई है खरीदारी किराए के साथ, जो लक्ष्य दिया है उन्होंने वो है सत्रह सौ अट्ठावन रुपये प्रति शेयर का। आप क्यू फोर में मजबूत वॉल्यूम ग्रोथ की उम्मीद जता रहे हैं, आय एबिडा में मजबूत ग्रोथ की उम्मीद है और कैश फ्लो भी अब बेहतर रहने की उम्मीद है। सत्रह सौ अट्ठावन रुपये की एक बेहतरीन टारगेट, यानी कि यहाँ से तकरीबन चार सौ रुपये ऊपर के टारगेट दे रहे हैं। आयुष, आपको कैसा लग रहा है इसका चार्ट और क्या सलाह देंगे आप?
अगर हम बात करें तो मैं तकरीबन तेरह सौ रुपये से स्टॉक को रिकमेंड कर रहा हूँ और काफ़ी बुलिश है स्टॉक पे। इसकी चार्ट पैटर्न काफ़ी पॉजिटिव है, अ, सारे एवरेजेस के ऊपर है, प्लस सारे टाइम फ्रेम पे काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो मुझे लगता है अडानी पोर्ट्स को डेफिनेटली यहाँ से भी लिया जा सकता है और बाय ऑन डिप्स की इसमें स्ट्रैटेजी रखनी चाहिए। इसमें आपको इनिशियल टारगेट जो हम देख रहे हैं फोर्टीन फिफ्टी रुपीज़ के रहेंगे और अगर ये थर्टीन फिफ्टी से फिफ्टी फाइव की रेंज में अगर मिलता है जो कि इसका प्रीवियस वीक सपोर्ट है, तो मुझे लगता है बाय ऑन डिप्स इसमें करना चाहिए।
ठीक है, गिरावट पर खरीदारी वाला शेयर है ये। जिन कंपनीज के बिजनेस अपडेट्स आए हैं ज़रा उसकी भी चर्चा कर लेते हैं और इसमें IREDA के बारे में अभिषेक आपसे राय जानना चाहेंगे संक्षेप में, क्योंकि एफ आई ट्वेंटी फोर में इन्होंने सैंतीस हज़ार तीन सौ चौवन करोड़ रुपए के रिकॉर्ड लोन बांटे हैं और लोन बुक है वो है करीब करीब साठ हज़ार करोड़ रुपए के आसपास की और एफ आई ट्वेंटी फोर में सत्ताईस परसेंट की ग्रोथ देखी है। IREDA और निश्चित तौर पर फंडामेंटल्स को लेकर कोई शक नहीं, बेहतरीन लिस्टिंग भी हमने देखी है। यहां से आपका व्यू क्या है, क्या एंटर पॉइंट ठीक है अभी?
ये व्यू है IREDA की बजाय अगर आपको अगर आज की तारीख अगर इंश्योरेंस में ही प्ले करना है, सॉरी पावर में ही अगर आपको रिन्यूएबल्स का, एक सबसे बड़ी बात है कि ये जो कंपनी है राइट नाउ जो इतना रिन्यूएबल एनर्जी वगैरह का जो आज की तारीख में प्रॉक्सी प्ले है और इसी कारण से इसको एक अच्छा वैल्यूएशन मिल रहा है। I think after this rally जो लिस्टिंग के बाद हुई है, मेरा को नहीं लगता है यहाँ पे uh, कोई बड़ी अपॉर्चुनिटी वैल्यूएशन वाइज तो नहीं लगती है। uh, अगर आपको देखना है तो यहाँ पे पीटीसी इंडस्ट्रीज मेरे को लगता है कि पीटीसी इंडिया लिमिटेड एक कंपनी है और पीएफसी आरएसी ये जो है रिलेटिवली आज की तारीख में बेटर वैल्यूएशन पे है right now. Rather than IREDA I would like to play with, अगर पावर पे ही मेरे को रहना है right now, I'll be more happy buying a PFC and REC on decline rather than buying an RA, IRDA at current levels. Because five four five four point seven to eight five times book value पे ये स्टॉक में मेरे को इस लेवल पे मार्जिन ऑफ सेफ्टी नहीं दिखती है।
वैशाली, एक बार जरा वोल्टास का शेयर चेक करना, ये कल ही चल गया था, खबर आज आ रही है वापस की थोड़ा गर्मी बढ़ेगी, तो वोल्टास और रिएक्शन देगा या प्री रिएक्शन पहले कल दे चुका है? वोल्टास जरा चेक करना।
वोल्टास, मेरे हिसाब से हम भी ये स्टॉक ट्रैक कर रहे हैं, बट uh, हमारा व्यू इसमें पॉजिटिव है और हमने रेकमेंड भी किया है for a target of 1200 to 1250। सो यहाँ से आई थिंक अगर जो फ्रेश बाय भी करना चाहते हैं तो आई थिंक थोड़े डिप में वेट करिए अराउंड 1100, बिकॉज 1000 का एक अच्छा सा सपोर्ट है। सो 1000 के सपोर्ट को लेके चलिए तो आई थिंक यहाँ से 1200 1250 का नेक्स्ट टारगेट है।
साढ़े बारह सौ तक आ सकता है शेयर, ठीक है, डन। एक शेयर आप और चेक करो, काफ़ी दिनों के बाद में इसमें कंसोलिडेशन के बाद का बड़ा ब्रेकआउट है, वॉल्यूम के साथ है, आरएसआई भी ठीक है। शेयर का नाम है सेंचुरी टेक्सटाइल। वैशाली आप ही चेक करो सेंचुरी टेक्सटाइल, मैं इसको ना पूरी सीरीज़ के लिए रखना चाहता हूँ, हो सकता है पूरे क्वार्टर के लिए भी रख लूँ। तो सेंचुरी टेक्सटाइल आप अलाउ करोगे मेरे को कि इस, इस लेवल पे प्लस कर लूँ?
आई थिंक डिप में थोड़ा बेहतर रहेगा अराउंड 1650 1630 लेवल्स के आसपास, बिकॉज आप देखेंगे तो वन वे रैली हो चुकी है। Technically shows lot of strength, 1380 के सपोर्ट के साथ वन वे चला है। सो न्यू बाइंग के लिए 1620 1630 would be a better bet, because मैं मानती हूँ ये जिस तरह स्टॉक चल रहा है आई थिंक 1800 2000 के लेवल्स दिख सकते हैं जल्द।
एक, अ, hdfc bank पे आपका किरण कितना कॉन्फिडेंस है? hdfc bank कितनी हेल्प करेगा मार्केट की? कल तो ठीक था, डेज हाई पे बंद था, bank nifty इसकी बदौलत बैठा है, अगर ये नहीं चला तो bank nifty भी नहीं चलेगा। किरण एक बार जरा hdfc bank की स्ट्रेंथ पावर चेक करना।
सो ओवरऑल जब हमने ओपनिंग कमेंट्री bank Nifty के लिए दी थी तब हमारा ओपिनियन यही था कि hdfc bank में जिस तरह से असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न ब्रेकआउट आया है, स्टॉक अपने 20 और 50 डेज मूविंग एवरेज के ऊपर भी है, तो चांसेस आर वेरी हाई के hdfc bank आज मार्केट को सपोर्ट करेगा। तो कोई भी डिप आता है या करंट मार्केट प्राइस से हम लॉन्ग करके जाएंगे, चौदह सौ पचास के नीचे का आप स्टॉप लॉस रखें और जिस तरह के चार्ट पैटर्न है 1500 तक के टारगेट आप एक्सपेक्ट कर सकते हो hdfc bank में।
खुश बोरा भाई हमारे साथ जुड़ गए हैं। खुश अभी आपके पास आ रहे हैं, गुड मॉर्निंग। अभी मैं आपसे आके आपके ट्रेडिंग कॉल लेता हूं, लेकिन दो शेयर मेरे को जरा वैशाली से पता करने हैं, मैं जरा स्पीड से पता कर लेता हूँ। वैशाली एक जरा एस आर एफ आप चेक करो तो एस आर एफ क्या मैं इस सीरीज के अंदर रखना चाहता हूँ, लेके रख लूँ? कल बढ़िया मूवमेंट था, कल ऑप्शंस के ट्रेड भी हमको मिले।
I definitely agree because monthly breakout भी आ रहा है एसआरएफ, तो मुझे लग रहा है यहाँ से हम 2800 के टारगेट जल्दी देख सकते हैं। सो यस, व्यू मेरा पॉजिटिव है।
क्या फिर एक शेयर लगे हाथ आप और देखो, वो है हुडको। ये भी एक चैनल का ब्रेकआउट है, फ्लैग ब्रेकआउट टिपिकली इसको कहते हैं। हम डेली चार्ट्स पे चेक करोगे आपको दिख जाएगा। आप देख के बताइए हुडको को प्लस करके रखें क्या?
जी जरूर, 190 के स्टॉप लॉस के साथ ये खरीदा जा सकता है और टारगेट आप एक्सपेक्ट करेंगे 220 225।
ठीक है, दोनों पे आपने हाँ बोल दिया। एसआरएफ पे आपका कॉन्फिडेंस देखते बन रहा था, तो इसलिए मेरे को ऐसा लगता है कि एसआरएफ थोड़ा ज़्यादा बेहतर स्टॉक है अगर आप इन दोनों के ब्रेकआउट्स को चेक कर रहे हैं तो। खैर, कुश बोरा हमारे साथ जुड़ चुके हैं। कुश, गुड मॉर्निंग। आप जरा आपके आज की ट्रेडिंग कॉल्स क्या हैं? कल तो आपकी वो कल्याण ज्वेलर्स वाली तो खुलते ही हिट हो गई थी कॉल।
जी Dimpy, first of all very good morning to you and to all the panelist and all the viewers. बिल्कुल देखिए, इसीलिए हम कह रहे थे कि अगर मान लीजिए किसी कल्याण ज्वेलर्स में पोजीशन हो तो प्रॉफिट बुकिंग करने की जल्दबाजी ना करें। मेरे हिसाब से यहाँ पे और भी अपसाइड जो है ये देखने मिल सकते हैं। हालांकि ऊपर से थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग देखने मिली थी, but I think overall scheme of things में अभी भी uh, काफी पॉजिटिविटी स्टॉक में बनी हुई है। मेरे हिसाब से यहाँ पे पोजिशनल बेसिस के हिसाब से 480 के टारगेट्स के लिए अभी भी बने रहना चाहिए। जहां तक ओवरऑल मार्केट का व्यू है, देखिए मुझे लग रहा है बाय ऑन डिप्स की रणनीति बहुत सही होगी। यहाँ पे ट्वेंटी टू फाइव हंड्रेड के आसपास एक अच्छा खासा कॉल बेस है, तो कोई भी पुल बैक अगर आपको मिले twenty two three fifty, twenty two four hundred के आसपास तो बाय करें, वहां से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो काफी फेवरेबल होगा। और bank nifty की हम बात करते ही आ रहे हैं कि यहाँ पे risk reward ratio already favourable है। कल एक अच्छी खासी शॉर्ट कवरिंग देखी गई थी। आई थिंक 48,000, you know एक पहला टारगेट बन सकता है। Once that is taken out, 48,600 के लिए bank nifty में भी लॉन्ग पोजीशन क्रिएट की जा सकती है। दैट सेड, आज के जो हमारे दो कॉल्स हैं, पहला है डीएलएफ। अगेन अगर आप देख रहे हो तो पूरे रियल्टी स्पेस में जो रिबाउंड आया है काफी एनकरेजिंग रहा है। कल हमने वॉल्यूम बैक एक अच्छा अपमूव आते हुए देखा डीएलएफ में। हमें लग रहा है यहाँ से ये अपमूव 965, 985 के टारगेट्स तक कंटिन्यू रह सकता है। 930 के आसपास अच्छा सपोर्ट जोन है, इसे स्टॉप लॉस बना के चलें। जो हमारा सेकंड पिक है आज का वो है मार्क्सन्स फार्मा। अब फार्मा स्पेस में बहुत ही सिलेक्टिव होके यू नो stocks ढूंढने पड़ रहे हैं। This is one of them. एक अच्छा रिबाउंड है। कल ना ही 20 डे मूविंग एवरेज, 50 डे मूविंग एवरेज के ऊपर भी इसने यू नो क्लोजिंग जो है काफी एनकरेजिंग सी दी है। तो यहाँ पे ट्रेडिंग के लिहाज से 161, 164 के टारगेट्स बनते हैं। 155 ये आपका स्टॉप लॉस रहेगा। Just as a standard disclaimer, ये stocks हमने हमारी एडवाइजरी सर्विस के तहत हमारे क्लाइंट्स के साथ डिस्कस किए हैं।
ठीक है, डन। आपका डीएलएफ का कल स्टॉक काफ़ी अच्छा लगा और कल अच्छा भी चला, इनफैक्ट दो तीन दिन से चल भी रहा है। आप अभी कह रहे हैं कि और चलेगा, और दूसरा आप कह रहे हैं मार्क्सन्स फार्मा, तो ये शेयर आपकी लिस्ट में है। इंटरेस्टिंग, दोनों के दोनों शेयर हमने नोटिस कर लिए। कल एक, एक और लीक से हटकर आपको शेयर मिला था जो आपको अंशुल जैन ने दिया था, ऑर्किड फार्मा, उसको भी ध्यान रखना। मार्क्सन्स एंड ऑर्किड दोनों शेयर्स हैं फार्मास्यूटिकल्स के, नोटिसेबल शेयर्स हैं। एक काम करते हैं, नौ बज के पाँच मिनट हो चुके हैं आज तो, और शरद हमारे साथ जुड़ गए हैं। फटाफट से आपको बता देंगे आज के नवरत्न शेयर कौन से हैं। शरद बता दें आप।
जी बिल्कुल, सबसे पहला स्टॉक रहेगा ABFRL और यहाँ पे इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आई है कि उनकी जो मुद्रा लाइफस्टाइल बिजनेस है उसकी जो है डीमर्जर हो सकती है।
ऑफकोर्स ये दोनों कंपनी जो है सेपरेटली लिस्ट होने वाले और जो शेयर होल्डिंग पैटर्न रहेगा वो one is to one basis पे रहेगा। और जो इंपॉर्टेंट बात है कि मदुरा फैशन जो है लगभग 60 परसेंट से ज़्यादा रेवेन्यू कंट्रीब्यूट करती है, कैश फ्लो पॉजिटिव है और हाई रिटर्न वाली जो रेशियो वाली कंपनी है या सेगमेंट मैं कह सकता हूँ, लेकिन वैल्यू अनलॉकिंग थीम पे ज़रूर फोकस रहेगा। हालांकि आज स्टॉक में थोड़ी सेलिंग प्रेशर आ सकती है ABFRL में। साउथ इंडियन बैंक की स्ट्रॉन्ग क्यू फोर अपडेट्स आई है, एडवांसेस और डिपॉजिट्स में अच्छी ग्रोथ आई है ईयर ऑन ईयर बेसिस पे दस परसेंट के ऊपर, लेकिन इंपॉर्टेंटली जो कासा रेशियो है वो चौंतीस बेसिस पॉइंट से सिक्वेंशियली ऊपर आया है। टीवीएस मोटर के भी जो नतीजे आए हैं अनुमान से बेहतर आए हैं, सेल्स में बारह परसेंट का ग्रोथ आया है। वही ireda ने जो एफ वाई ट्वेंटी फोर के अपडेट में उन्होंने हाईएस्ट एवर लोन सैंक्शन का जो है रिकॉर्ड किया है और लोन बुक में भी सत्ताईस परसेंट का ग्रोथ देखने मिला है। वही जेटीएल इंडस्ट्रीज के बारे में बात करें तो यहाँ पे जो है सबसे बेहतरीन सेल्स जो है वित्त साल दो हज़ार चौबीस में देखने मिला है और ओवरऑल वॉल्यूम हिसाब से लगभग चालीस परसेंट का ग्रोथ यहाँ पे आया है। कुछ कंपनीज हैं जो स्मॉल कैप कंपनीज है, लेकिन यहाँ पे जो फॉरेन इंस्टीट्यूशन इनफ्लो का इंटरेस्ट है उसके कारण जो है सैट इंडस्ट्रीज फोकस में रहेगा, जिसका मार्केट कैप लगभग हज़ार करोड़ का है, लेकिन सोसाइटी जनरल ने लगभग पॉइंट सिक्स परसेंट स्टेक की एक्विजिशन की है। वही विजय डायग्नोस्टिक्स जो हमारा सातवां स्टॉक है, यहाँ पे कोटक महिंद्रा म्यूचुअल फंड ने जो है ऑलमोस्ट पॉइंट एट परसेंट स्टेक की एक्विजिशन की है और जो सेलर्स है वो प्रमोटर्स रहे हैं। हमारा आठवां stock big bold brokerage A B capital focus रहेगा। मैक्वारी की रिपोर्ट आई है, यहाँ पे इनिशिएट किया है, आउट परफॉर्म रखा है टारगेट प्राइस का लगभग दो सौ तीस रुपये प्रति शेयर का, और जो आगे जाते हुए जो ग्रोथ है अर्निंग्स में री रेटिंग देखने मिल सकती है, और जो लेंडिंग और सेविंग्स बिजनेस है यहाँ पे बुलिश नज़रिया भी है और हाल ही में उनकी जो रेटिंग जो है अपग्रेड भी हुई थी, उसके कारण स्टॉक फोकस में है। हमारा आखिरी स्टॉक खबर स्पेसिफिक स्टॉक है और यहाँ पे आज पेपर stocks फोकस में रहेंगे, जैसे कि JK paper, West Coast paper, NR Agarwal industries. यहाँ पे जो है खबर यही है कि जो रेट रिडक्शन देखने मिल रहा है लगभग हज़ार से लेके दो हज़ार रुपये प्रति मेट्रिक टन तक जो है रेट, रेट रिडक्शन देखने मिल रहा है अक्रॉस पेपर के बोर्ड कैटेगरीज को लेके। अब हमने दो हफ्ते पहले भी खबर सेगमेंट में बताया था आपको कि यहाँ पे जो है प्राइस रिडक्शन और देखने मिल सकता है और ये लगातार दूसरा प्राइस रिडक्शन है पिछले दो हफ्ते में, और आगे जाते हुए थोड़ी वीकर डिमांड एक्सपेक्टेड है आपके हार्ड बोर्ड कैटेगरी पेपर में, जैसे कि कॉरुगेटेड पेपर हुआ या थोड़ा सा क्राफ्ट पेपर हुआ। हालांकि जो लोअर ग्रेड वाले पेपर है उनमें अभी भी थोड़ी डिमांड है क्योंकि इलेक्शन के पैम्पलेट छप रहे हैं उससे। तो ये नौ stocks है जो आपको फो, फोकस में रखना होगा आज।
ओके, बहुत बहुत शुक्रिया शरद ये पूरी लिस्ट हमारे सामने रखने के लिए। तो पेपर stocks पे भी रहेगी नज़र, हमारे एक्सपर्ट से भी समझेंगे कि क्या होनी चाहिए उस पर रणनीति। पर इस बीच बजाज ऑटो के आ, मार्च बिक्री के आंकड़े भी आपकी स्क्रीन पे चल रहे थे। क्विकली एक बार आपको बता दें कि इस बार मार्च में कंपनी ने 3.64 लाख गाड़ियाँ बेची हैं, जबकि उम्मीद थी 3.43 लाख की, तो उम्मीद से बेहतर ज़रूर आए हैं। पर कल हमने देखा था कि ऑटो काउंटर्स में थोड़ी गिरावट ज़रूर थी, तो देखते हैं कि यहाँ पे किस तरीके का रीबाउंड आता है। इसके अलावा टीवीएस मोटर्स ने भी उम्मीद से बेहतर नतीजे जारी किए हैं, हालाँकि हीरो मोटोकॉर्प ने थोड़ा सा निराश ज़रूर किया है, पर एफ वाई ट्वेंटी फाइव का आउटलुक काफ़ी पॉजिटिव है। पर आगे बढ़ेंगे, फिर से हमारे एक्सपर्ट्स के पास चलेंगे और इस बीच हमारे साथ चंदन तापड़िया जुड़ चुके हैं मोतीलाल ओसवाल के। Chandan, hi, very good morning to you. आपके ठीक पीछे हम देख पा रहे हैं चंदन के एक बुल की तस्वीर है। ज़बरदस्त बुल रन तो हम ऑलरेडी देख ही रहे हैं मार्केट्स में। कल ऑल टाइम हाई लेवल हमने टेस्ट किया, पर क्या आज फिर से तैयारी करें या आज अगर मुश्किल भी लगे तो क्या इस हफ्ते फिर से तैयारी करें ऑल टाइम हाई लेवल्स की?
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए, बाजार में बुलिश मोमेंटम इंटेक्ट है, हालाँकि थोड़ा सा पोज और कंसोलिडेशन इन बिटवीन हुआ, but I believe that every small decline is the buying opportunity as of now. आप देख रहे हो कि की मूविंग एवरेजेस को बाजार होल्ड कर रहा है। कल के दिन Nifty ने बाईस पाँच सौ उनतीस के नए हाई बनाए, पुराने हाई ट्वेंटी टू फाइव ट्वेंटी सिक्स को निकाल के। तो यस, बेस मार्केट का शिफ्ट हो रहा है एंड इम्पोर्टेंट पार्ट यह है कि ग्लोबल मार्केट सपोर्ट कर रहे हैं। इंडिया विक्स है वो मल्टीपल वीक्स के लोअर लेवल पे है, विक्स है वो मल्टीपल मंथ्स के लोअर लेवल पे है। तो लोअर वॉलेटिलिटी, सेलेक्टिव stocks का performance, broad based buying, SIP flow, ये सारे रीजन है जो इंडिकेट कर रहे हैं कि इस फाइनेंशियल ईयर में भी बाजार में तेजी होनी चाहिए। तो हमारा ऐसा मानना है कि अब जो मार्केट में हायर बेस है वो बाईस हजार दो सौ बाईस पे बन रहा है और ये रैली कहीं ना कहीं बाईस सात सौ पचास से लेकर तेईस हजार तक एक्सटेंड होनी चाहिए। तो नए लाइफ टाइम हाई के टारगेट अब निकल के आ रहे हैं। बाईस दो सौ बाईस के सपोर्ट से कोई भी डिक्लाइन आता है खरीदारी की सलाह रहेगी और ये बुल भी यही इंडिकेट कर रहा है that bullish stance will continue in the Indian market for FY twenty four twenty five.
जो टारगेट्स आ रहे हैं वो 22,750, ये ध्यान में रखिए चंदन इस पे बुल्स आई के साथ जो है देख रहे हैं और साथ ही 22,222, ट्रिपल टू फाइव ये आपको स्टॉप लॉस लगाना है। आ, अब एक बार डिम्पी मार्केट्स पे देख ले तो प्री ओपन में मार्केट्स थोड़ा सेटल ज़रूर हो गए हैं, जहां पे गिफ्ट Nifty से 60 अंकों की गिरावट हम देख पा रहे थे। लगभग सपाट शुरुआत की तैयारी है Nifty 50 की और साथ ही bank nifty हल्की कमजोरी के साथ शुरुआत के संकेत दे रहा है। ऐसे में क्या कुछ होनी चाहिए रणनीति?
देखिए, पहले पाँच सात मिनट देख लो आप, कल के कल से ही आप देखो ना, कल जब 60 पॉइंट के आप बढ़त दिखा रहे थे गिफ्ट Nifty पर तो खुला 128 पॉइंट, उसके बाद 128 पॉइंट से और कहीं तेज़ी दिखा के मार्केट ने ऑल टाइम हाई को टेस्ट कर दिया।
आज Nifty आपको दिखा रहा था साठ पॉइंट नीचे और आप खुल कैसे रहे हो सिर्फ तीन पॉइंट। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं कि आप ना ओपनिंग को भी टेस्ट करो, ओपनिंग को भी देखो। मार्केट ने अपना मोमेंटम को बरकरार रखा। हम एक्सपेक्ट करते हैं कि जो नए लोग आएंगे उनको किसी डिप के अंदर ही आना चाहिए, लेकिन पुराने लोग जो हैं सिस्टम के अंदर हैं, जिन्होंने ले रखी हैं निफ्टियाँ और वो कैरी भी कर रहे हैं स्टॉप लॉसेस के साथ, उनको ज़रूर बने रहना चाहिए, अभी बाहर ना निकले। बाईस हज़ार पाँच सौ आपका टारगेट अचीव हो गया, बुक कर लो। अगर आपको लग रहा है साढ़े छः सौ तक जाएंगे हम तो साढ़े छः सौ तक भी रखो, क्योंकि बुलिश ट्रेंड के अंदर कोई भी सिग्नल क्रैक के अभी तक नहीं दिख रहे हैं। हाँ, इतना हो गया है कि थोड़ा बहुत ओपन इंटरेस्ट के लिहाज से मार्केट थोड़ा सा साइडवेज होने के सिग्नल देगा, अदरवाइज वैसे तो कोई प्रॉब्लम दिख नहीं रही है। एक बार जरा स्क्रीन पर bank Nifty भी आप दिखाओ, और मैं बताऊंगा bank Nifty को ना आप एच डी एफ सी के सोलो के बिना मत देखना, आप अगले दो से तीन दिन के लिए एच डी एफ सी के साथ ही देखना, एच डी एफ सी के साथ एस बी आई के साथ भी देखना। मैं आप जस्ट अपने नीचे लगा दो bank Nifty के एस बी आई और एच डी एफ सी भी, इन दोनों को भी साथ में चेक करना। अगर इन दोनों में कोई मेजर गिरावट नहीं आती है ना, तो आप भले bank Nifty में ट्रेड भी ले सकते हो। मैं अभी Nifty वालों को तो रोकूंगा कि कोई डिप आए तब आप प्लस करना, पुराने वाले कंटिन्यू करो, बट bank Nifty के अंदर एग्रेशन है और एक कैचअप रैली भी दिखाएगा। अभी इसके अंदर एच डी एफ सी का फ्लो आना बाकी है, तो इसलिए इन दोनों शेयर्स पे आप थोड़ा ध्यान रख सकते हैं। फोर सेवन फोर नाइन ज़ीरो इस पे है और सतासी पॉइंट के आसपास की इसमें हल्की सी गिरावट है। तो मेरे को आज कम गिरावट बाजार के एक और बुलिश ट्रेंड के लिए बता रही है। एफ I S की होल्डिंग, पी सी आर और डाटा ऑप्शंस का सब कुछ यही इंडिकेट कर रहा है कि बाजार में कोई दिक्कत तो खैर है नहीं। खैर इस बीच मेरे साथ एक और मेहमान भी जुड़ गए हैं, कपिल। अब एक मिनट ही रह गया कपिल, आपसे सिर्फ मैं फटाफट से पता कर लेता हूँ आपके ट्रेडिंग कॉल्स क्या हैं, फिर बाजार ही सीधा खोल देंगे। कपिल जी बताइए।
आज के मेरे दो पिक है, एक पिक मेरा एबी कैपिटल है 182 पे चल रहा है, तो उसका 178 का स्टॉप लॉस रहेगा और ऊपर में 190 के टारगेट्स देखने मिल सकते हैं। फाइनेंशियल सर्विस में मोमेंटम है, इसके लिए इसका चुनाव किया गया है। और दूसरा मार्केट 22,500 पे है, थोड़ा सा एक रेजिस्टेंस लेवल के यहाँ पे है, तो मैंने फार्मा स्टॉक से स्टॉक पिक किया हुआ है। एपीएल लिमिटेड है, 1005 पे चल रहा है, 975 का स्टॉप लॉस रहेगा और ऊपर में टारगेट 1060 के हमें देखने मिल सकते हैं।
अलेम्बिक हो गया और आप एबी कैपिटल बता रहे हो। एबी एबी ग्रुप में तो खैर न्यूज़ ही है, अलेम्बिक का भी आपकी तरफ से दिया गया। फार्मास्यूटिकल्स के आज तीन शेयर हो गए हैं। इनफैक्ट आज तो मैं थोड़ी देर पहले कुछ ने भी आपको एक शेयर दिया, मार्क्सन्स फार्मा। इसके अलावा डॉक्टर लाल पैथ लैब इसी सेगमेंट से जुड़ी हुई कंपनी है, फार्मास्यूटिकल हेल्थ केयर से जुड़ी हुई लैब की कंपनी। तो ये शेयर है, कल हमको ऑर्किड फार्मा में मिला था। तो तीन चार सेलेक्टिव फार्मा stocks भी हैं और अच्छा कॉम्बिनेशन है एग्रेसिव और डिफेंसिव stocks का, एक साथ ही आपको एक्सपर्ट्स की तरफ से मिल रहा है। तैंतीस सेकंड के बाद बाजार खुल जाएगा, जरा नोटिस कीजिएगा सारे के सारे पॉइंट्स। आज मार्केट के अंदर ट्रेड आपको कैसे लेना है और किन किन चीज़ों पर आपको ध्यान रखना है। बढ़ने वाले शेयर्स जो आज मजबूती के साथ खुलेंगे, मैं जल्दी से आपको सिर्फ वो बता देता हूँ कि कौन कौन से शेयर बढ़ के खुलेंगे। अडानी पोर्ट्स बढ़ के खुलेगा डेढ़ परसेंट, बजाज ऑटो बढ़कर खुलेगा, बीपीसीएल खुलेगा, आइशर खुलेगा और टाटा मोटर्स खुलेगा। इन सारी सूची देखने के बाद एक चीज़ तो तय है कि आज ऑटो इंडेक्सेस के अंदर फिर से तेज़ी देखने को मिल सकती है, क्योंकि पहले पाँच शेयर में से तीन तो ऑटो काउंटर्स हैं, बजाज, आइशर एंड टाटा। इन सब में बढ़त आधे परसेंट से कहीं ज़्यादा की है। तेरह सौ शेयर जो एडवांसेस के साथ खुल रहे हैं, ये बताने के लिए पूर्ण है कि बाजार के अंदर वैसी कोई दिक्कत नहीं है। देखिए अब आप ऑटो इंडेक्स करीब एक चौथाई परसेंट तो गैप के साथ ही इसने खोला है। Nifty के अंदर सिर्फ 20-22 पॉइंट की गिरावट है। मेरे को ऐसा लगता है कि अगर एक गिरावट बढ़ जाए तब आपको बाइंग और डिप्स करना चाहिए, अभी थोड़ा रुक जाना चाहिए। जिनके पास है उनके पाँव बारह हैं, उनको रुकने चाहिए। उनको तो खैर इंजॉय इंजॉय चल रहा है उनका तो खैर। आते हैं जरा bank Nifty पर, 108 पॉइंट की ही सिर्फ गिरावट आपको शुरुआत में देखने को मिल रही है और अभी कुछ ज़्यादा डीप कट्स नहीं है। ये सैंतालीस हज़ार तीन सौ एक बेस प्राइस भी हो सकता है, यहाँ से भी रिवर्सल स्ट्रॉन्ग आ सकता है। और मेरे को bank Nifty पे आज ज़्यादा ट्रस्ट है, जैसे मैंने आपसे शुरू से कहा कि मेरे को अगले दो से चार दिन bank Nifty की स्ट्रेंथ को, पावर को ज़रूर चेक करना पड़ेगा। आते हैं बजाज ऑटो, स्क्रीन पर लेके आइए एक बार जरा तेज़ी वाले, तेज़ी से शेयर को फायर कीजिएगा। Bajaj auto, Eicher, BPCL, Tata Motors, ये कुछ एक शेयर्स हैं जो आज बढ़कर कामकाज करते हुए दिख रहे हैं। इन सभी stocks के अंदर आज आपको मोमेंटम दिख रहा है। तेरह सौ शेयर एडवांसेस के साथ हैं। कमजोर शेयर मैं दिखाता हूँ, एक सेगमेंट पूरा कमजोर हो गया फिर से। इन्फोसिस, टीसीएस, विप्रो, इस तीनों के तीनों शेयर्स दिखाइए। इन तीनों के अंदर गिरावट है, हालांकि परसेंटेज में बहुत डीप कट्स तो नहीं है, बट आईटी आपको सपोर्ट नहीं कर रहा। जब आईटी सपोर्ट नहीं करेगा तो एक हिस्सा ऑलरेडी Nifty का हल्का सा कमज़ोर रहेगा और bank Nifty को पुश मिलने को हो सकता है, तो ये भी हमारे थोड़ा हक में जा रहा है। आ जाते हैं जरा एच डी एफ सी और रिलायंस और दिखाइए स्क्रीन पर, फिर एल एन टी भी दिखाना है, एच यू एल भी दिखाना, तीन चार बड़े शेयर्स दिखा दो। पहले दिखाओ एच डी एफ सी, फिर दूसरा दिखाओ रिलायंस, फिर तीसरा दिखाओ एल एन टी। इस तरह के शेयर फटाफट से फायर करते जाओ। एच डी एफ सी के अंदर सिर्फ दो रुपये का नुकसान है, रिलायंस के अंदर सिर्फ छः रुपये का नुकसान है। और दिखाओ एक बार जरा एच यू एल दिखाओ और एल एन टी दिखाओ। एल एन टी फ्लैट ही है, एच यू एल भी दिखा सकते हो, एक फार्मास्यूटिकल्स का बड़ा प्ले, तो वो भी आपको ऑलमोस्ट कुछ ज़्यादा इसके अंदर नफ़ा नुकसान नहीं दिखेगा। अभी भी आप देखो एक झटका लगाने के बाद आपको सिर्फ 24 पॉइंट की ही गिरावट दिख रही है, तो बाजार अपने कट्स को डीप नहीं कर रहा है, ये अच्छा साइन है। मैं लेकिन फिर भी जो बाय फ्रेश करना चाहते हैं उनके लिए थोड़ा डिप की वेट करनी चाहिए, वो अपने लेवल्स पे खड़े हो जाएं, सब कुछ अपने आप आके मिल जाएगा आपको। ज़्यादा चेजिंग ना करें, फोमो वोमो फैक्टर ना लेके आएँ, फालतू में फंस जाएंगे आप। ये इंडाइसिस रखिए अपनी स्क्रीन पर आईटी का, और साथ ही दिखाइएगा ऑटो का, ऑटो वर्सेस आईटी, आज थोड़ा थोड़ा डिवीजन इसमें आपको देखने को मिल रहा होगा। आ जाते हैं जरा नेक्स्ट 50 के अंदर, जहाँ पे और मोमेंटम फास्ट है। अदानी के और दो शेयर हैं, अदानी पावर, अदानी पोर्ट्स, ये सब बढ़िया चले हैं। इंडिगो भी आज गैप के साथ खुल रहा है। बजाज ऑटो, बीईएल, आज वैशाली की कॉल थी बीईएल की, उनकी भी कॉल्स अब बढ़िया खुली है। जोमेटो के अंदर प्रॉफिट बुकिंग, इसके अलावा आईसीआईसीआई बैंक अभी हरे निशान में नहीं आया है। इसके अलावा टॉरेंट फार्मा और सिप्ला, दो फार्मास्यूटिकल्स के शेयर हल्के हल्के कमज़ोर हैं। तो बाजार एक राउंड का ओपन करने के बाद अपने आप को रोक रहा है और यहाँ पे आके जैसे उसको डाटा बनना शुरू होगा वो वैसे ही रिएक्ट करेगा। आप 150 पॉइंट के मूव के लिए तैयार हो जाइए।
हो सकता है 100 पॉइंट तक का ये मूव रहे क्योंकि विक्स थोड़ा घटा हुआ है, लेकिन मूवमेंट 100 से 150 पॉइंट की आइदर साइड के लिए प्रिपेयर होना होगा आपको। ये अपने माइंड में अपने फिक्स करके रखिएगा। और bank Nifty पे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी थोड़ा सा ज़्यादा बुलिश भी आप हो सकते हैं। जल्दी से हीट मैप दिखा दीजिए, फिर सृष्टि आपको छोटे मझोले शेयर्स बताएंगे और फिर हम ट्रेड लेना आपके सामने शुरू करेंगे। हीट मैप लेके आइए स्क्रीन पर, तो मोटा मोटी आपको आइडिया लग जाएगा। हो सकता है तीन चार शेयर आपको लास्ट की लाइन में दिखे। Yes, more than six five shares हैं, छः शेयर आपको इस समय स्क्रीन पे दिख रहे हैं जो इस समय लाल निशान में स्क्रीन पूरी तरह से बटी हुई है। थोड़ा वेट एंड वॉच हो रहा है। अदानी ग्रुप के दो तीन शेयर मैंने आपको ऑलरेडी नोटिस कराया। अदानी पोर्ट सबसे अव्वल नंबर पे है, ये ढाई परसेंट। इस पर एक रिपोर्ट भी आई है सिटी की, थोड़ी देर पहले डिस्कस भी कर रहे थे हम। और विप्रो आई और ये एस सी एल टेक, ये कुछ इस तरह के और शेयर हैं जो आपको हल्की हल्की कमजोरी दिखा रहे हैं। तो ये हीट मैप के जरिए मोटा मोटी आपने मार्केट भी चेक कर लिया। सृष्टि आपको बता रही है छोटे मझोले शेयर्स में क्या हो रहा है।
तो अगर इंडेक्स की बात करें तो कल की ज़बरदस्त तेज़ी के बाद आज मिड और स्मॉल कैप दोनों ही इंडेक्स में एक लगभग सपाट शुरुआत हुई है, पर कई सारा स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन है जिसमें एनएसई 500 में देखें तो इसको लीड कर रहा है आदित्य बिरला फैशन, जहां पे 10% की तेज़ी है। और साथ ही आदित्य बिरला कैपिटल में भी हम आपको बता रहे थे कि एक बुलिश ब्रोकरेज रिपोर्ट आई है, यहाँ पे भी लगभग 3% की तेज़ी है। इसके अलावा सीएसबी बैंक पे हमने आपको बताया था कि क्यू फोर के अपडेट्स काफ़ी अच्छे हैं, पॉजिटिव स्टॉक रिएक्शन लगभग यहाँ पे 3% से ज़्यादा की तेज़ी है। और ABFRL के साथ साथ टीसीएनएस क्लोथिंग यहाँ पे भी 10% की तेज़ी हम आते हुए देख रहे हैं। श्नाइडर इलेक्ट्रिक ये भी एक काउंटर है जहाँ पे 5% की तेज़ी जो है बरकरार है। सिम्फनी जहाँ पे हम एसी से रिलेटेड थीम्स की आप जिक्र कर रहे थे, चर्चा कर रहे थे, सिम्फनी में लगभग 6% का उछाल देखने को मिल रहा है। और साथ ही एनबीसीसी है जहां पे 5% का हम उछाल देख रहे हैं फिलहाल। कई सारे काउंटर्स हैं जैसे कि फाइनेंशियल स्पेस में से ईडलवाइज फाइनेंशियल्स में भी 1% की तेज़ी है, यहाँ पे भी आप रखिए नज़र। पर कुछ गिरने वाले stocks पे भी नज़र डाल लें तो यहाँ पे इंडिया मार्ट आज थोड़े से प्रेशर में ज़रूर है, यहाँ पे लगभग 4% की गिरावट है। वेल्सपन इंडिया में 2% की कमजोरी है। जेएम फाइनेंशियल्स आज फिर से पौने दो परसेंट गिरता हुआ नजर आया है। और ऊनो मिंडा को लेकर एक नेगेटिव खबर भी थी, होंडा से रिलेटेड जो है उन्होंने कुछ प्रोडक्ट्स को रिकॉल किया जिसमें ऊनो मिंडा के अकाउंट्स पे भी एक असर पड़ेगा, जिसके चलते यहाँ पे भी हम लगभग दो परसेंट की गिरावट देख रहे हैं। कुछ और काउंटर्स में आपको बताऊं तो सामी होटल्स यहाँ पे भी आज गिरावट देखने को मिल रही है, तीन परसेंट की यहाँ पे कमजोरी है। पर मोटा मोटी देखें तो कई सारे काउंटर्स हैं जिनमें अच्छा एक्शन देखने को मिल रहा है, पर Aditya Birla group of stocks जो हैं इसको काफ़ी अच्छी तरीके से लीड कर रहे हैं। अभिषेक।
हम्म। और निश्चित तौर पर आदित्य बिरला ग्रुप के तमाम stocks आज बजिंग हैं। एबी कैपिटल भी हम देख रहे हैं कि वायदा बाजार की दूसरा सबसे ज़्यादा चढ़ने वाला शेयर है, करीब करीब ढाई परसेंट के आसपास की तेजी है। और अडानी पोर्ट्स सिटी की बहुत अच्छी रिपोर्ट, साढ़े सत्रह सौ रुपये के ऊपर के टारगेट्स। और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि शेयर ये है Nifty का टॉप गेनर। इंडेक्स भले ही आपको थोड़े से कमजोर दिखे, लेकिन ब्रॉडर मार्केट से कमजोरी के थकान के संकेत वैसे नहीं हैं। तेरह सौ से ज्यादा शेयर हैं हरे निशान वाले, और साढ़े सात सौ शेयर कमजोरी वाले हैं। तो जो एडवांस डिक्लाइन का जो रेशियो है ना वो तेजी के खिलाड़ियों के पक्ष में है, तो इससे आप अपना जरा कॉन्फिडेंस बढ़ा के रखिए बाजार में। चलिए अब ये समझ लेते हैं कि आपके लिए शुरुआती ट्रेड में कहां पर कमाई के मौके बन रहे हैं और लेकर आएंगे ओपनिंग ट्रेड्स। तो अपनी ट्रेड की शुरुआत हम चंदन जी आपसे करेंगे। बताइए आपके, आपका कौन सा शेयर या फिर कौन से शेयर हैं जहां, जहां पर आपकी नजर गई है?
बिल्कुल, पहला तो वोल्टास है हमारे नज़र पे और इस स्टॉक को ऑलरेडी हम दो दिन से तीन दिन से फोकस पे है। वोल्टास पे खरीदारी की सलाह रहेगी। हालांकि जो मैंने लेवल दिए थे वो ग्यारह सौ नब्बे है, बट जिस हिसाब से ओपनिंग हुई है लेवल ऊपर की तरफ रखने पड़ेंगे। तो वोल्टास के लिए रिवाइज सपोर्ट रहेगा ग्यारह सौ पचास के लिए और अपसाइड में कहीं ना कहीं बारह सौ बीस तक के टारगेट यहाँ पे बनने चाहिए। तो पहला ट्रेड तो समझ में आ रहा है वोल्टास में। दूसरा <clears throat> मेरा ऐसा मानना है कि सेलेक्टिव रियल एस्टेट काउंटर यहाँ पे परफॉर्म करते हुए नजर आ सकते हैं। और रियल एस्टेट में आप देखोगे तो यहाँ पे गोदरेज प्रॉपर्टी में एक अच्छा खासा स्ट्रेंथ बनी हुई है, मेजर ट्रेंड यहाँ पे पॉजिटिव है, लगातार छह सात दिनों से high top high bottom formation बन रहे हैं। तो यहाँ पे लगभग तेईस सौ नब्बे के सपोर्ट से खरीदारी की सलाह रहेगी पच्चीस सौ पचास के टारगेट के लिए।
ठीक है, 2550 का टारगेट है गोदरेज प्रॉपर्टीज के लिए और गर्मियों की शॉपिंग हो गई है शुरू। वोल्टास तो चंदन जी के रडार पर है, लेकिन जैसा कि सृष्टि भी हाईलाइट कर रही थी कि सिम्फनी में 6% के आसपास की तेजी है। हम देख रहे हैं कि अब ब्लू स्टार का भी शेयर चल रहा है, तो अब इन stocks में तेजी आ जाएगी और आप आज साढ़े बारह बजे, बारह बज के सत्ताईस मिनट पर इनफैक्ट हमारा खास शो देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपकी हम और इस शॉपिंग लिस्ट को लंबी कर देंगे जहां पर हम बताएंगे आपको गर्मी के कूल stocks. 10 stocks ऐसे बताएंगे जो आपको खास तौर से गर्मियों के लिए ही अपनी लिस्ट में खरीद के रखना है। साढ़े बारह बजे ये खास शो आपके लिए हम लेकर आएंगे गर्मी के कूल stocks. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वैशाली जी, आपकी लिस्ट में कौन से शेयर हैं, आपने क्या स्पॉट किया अपनी ट्रेड के लिए? आ, ठीक है, वैशाली से संपर्क नहीं हो पा रहा है। आ, कपिल, आपसे जानना चाहेंगे, बताइए आपकी नजर कहां पर गई है, क्या stocks?
जी, यहाँ पे यानी वही स्मॉल मार्केट में कर रहे हैं, लेकिन स्मॉल कैप मिड कैप में एक आउटपुट परफॉर्मेंस काफी अच्छा मुझे देखने मिल रहा है। तो यहाँ पे मेरे रडार में ज्योति लैब आ रहा है, 460 के लेवल के यहाँ पे चल रहा है, अच्छा सा लॉन्ग मूविंग एवरेज ब्रेस बनाया हुआ है और ब्रेकआउट का फॉलोअप साइन हमें देखने मिल रहा है। तो 460 के लेवल पे ये स्टॉक बाय बनता है और ऊपर में इसके अपसाइड पोटेंशियल कहाँ ना कहाँ पे 490 तक की हो सकती है और नीचे में इसके जो हम स्टॉप लॉस देखते हैं वो कहाँ ना कहाँ पे 450 के लेवल के यहाँ पे आएंगे।
ठीक है, चार सौ पचास रुपए का स्टॉप लॉस, नजदीक का स्टॉप लॉस, थोड़ा सा दूर का टारगेट, बढ़िया चला है ये शेयर ज्योति लैब्स का। और अब चार सौ नब्बे रुपए के लिए आप तैयारी कर लीजिए। ज्योति लैब्स में चार परसेंट ऊपर है, फिर भी कन्विक्शन है कि अभी ये शेयर और चलेगा। चार सौ नब्बे टारगेट, चार सौ पचास का स्टॉप लॉस। कुश, आपके रडार पर कौन सा शेयर आया है, कहां पर आपकी नजर गई है बाजार में?
तो अभिषेक, यहाँ पे श्रीराम पिस्टन्स पे आ, मेरी नजर है। एक पॉजिटिव बायस के साथ कंसोलिडेशन है पिछले तीन से चार सेशंस का। आज एक अपमूव यहाँ पे हमें देखने मिल रहा है, तो मेरे हिसाब से यहाँ पे 1950 के आसपास एक अच्छा सपोर्ट है, तो उसको अपना स्टॉप लॉस बना के यहाँ पे 2100 और 2150 तक के लेवल्स के लिए एक बेट ली जा सकती है। तो श्रीराम पिस्टन्स में you know अच्छा खासा ट्रैक्शन, आई थिंक इसको अपने रेडार पे बिल्कुल रखना चाहिए।
श्रम पिस्टन्स दो हज़ार रुपये के स्तर को पार करके ये कारोबार कर रहा है, लेकिन अभी और चलेगा। आपके लिए यहाँ से सौ रुपये के आसपास की गुंजाइश है। सवा दो परसेंट ऊपर फिलहाल ये शेयर है श्रीराम पिस्टन्स का, पचास रुपये करीब करीब ऊपर। किरण जी, आपका शेयर कौन सा है सर, आप क्या खरीदने की सलाह देंगे?
सो हमारी तरफ से पावर कंपनीज के अंदर हमें काफी अच्छा मूव एक्सपेक्टेड है। हमने कल शाम की जो कल की तैयारी आपके टीवी आपका जो शो है वहां पे हमने डिस्कस किया था, अदानी पावर एक गैप अप ओपनिंग के साथ अच्छा खासा ट्रेड कर रहा है। सो कहीं ना कहीं लग रहा है कि पावर सेक्टर में और ज्यादा कंटिन्यूअस रह सकता है यहाँ पे अपसाइड। तो टाटा पावर हमारा पहला पिक रहेगा। टाटा पावर में ऑलरेडी रेक्टेंगल पैटर्न ब्रेकआउट हमें देखने को मिला है। कल एक अच्छी खासी बाइंग थी, आज फॉलो बाइंग भी आ रही है और मोमेंटम इंडिकेटर भी कहीं ना कहीं बुलिश जोन के अंदर है। तो 409 के आसपास ट्रेड कर रहा है, हमें बाई करके जाना चाहिए। 400 का एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखे और जिस तरह की चार्ट पैटर्न है ऊपर में आप 430 435 तक की रैली एक दो दिन में एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो एक टाटा पावर है। दूसरा जो स्टॉक हमें अच्छा लग रहा है वो जेएसडब्ल्यू एनर्जी है। यहाँ पे भी आप देखोगे तो कहीं ना कहीं कल एक बेरिश एंगल्फिंग कैंडलस्टिक्स पैटर्न बनी थी, लेकिन कोई फॉलोअप सेलिंग नहीं है और आज ओपन लो भी सेम है। तो कहीं ना कहीं चांसेस है कि यहाँ पे जो असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न ब्रेकआउट हमने दो दिन पहले देखा था उसका फॉलोअप बाइंग आ सकता है। तो दूसरा जो ट्रेड हमें अच्छा लग रहा है या तो स्टॉक अच्छा लग रहा है वो जेएसडब्ल्यू एनर्जी है। फाइव ट्वेंटी सेवन के आसपास ट्रेड कर रहा है। आप 515 का एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस रखिए और जिस तरह के चार्ट पैटर्न है यहाँ पे भी 550 तक के टारगेट आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो टाटा पावर एंड जेएसडब्ल्यू एनर्जी हमारे दो प्रेफर्ड पिक रहेंगे।
ठीक है, टाटा पावर और जेएसडब्ल्यू एनर्जी, इन stocks को भी आप गर्मियों से लिंक कर लीजिए। आज सुबह हमारे हमारे एडिटर इन चीफ निकुंज डालमिया से बातचीत हो रही थी, उन्होंने उन्होंने भी कहा था कि पावर stocks पूरे के पूरे फ्लेवर में रहेंगे। तो किरण की रडार पर टाटा पावर और जेएसडब्ल्यू एनर्जी। अभिषेक, आज हम देख देख रहे हैं कि देखिए खबर का इंपैक्ट भी है कि मधुरा फैशन का डिमर्जर करने जा रही है, कहीं ना कहीं वैल्यू अनलॉकिंग की कोशिश है, बिजनेस को स्ट्रीमलाइन करने जा रही है कंपनी आदित्य बिरला फैशन। और दो सौ रुपये के आसपास काफी समय बिताया था और आज हम देख रहे हैं कि एक बड़ी तेजी ग्यारह बारह परसेंट ऊपर ये शेयर कारोबार कर रहा है। कल भी हमने तेजी देखी थी, लेकिन आज की तेजी काफी ज्यादा है। आ, एबी फैशन किसी के पास अगर है तो और बड़े टारगेट के लिए इसमें बना के रखें पोजीशन, आपकी सलाह क्या होगी?
Definitely one can hold the stock और अगर नीचे आता है तो डेफिनेटली ये स्टॉक लेना भी चाहिए। रीजन ये है कि अगर आप देखेंगे right now because of the investments, newer investments जो कंपनी कर रही है, कलेक्टिव्स और दूसरे ऑनलाइन और दूसरे सेगमेंट में जहाँ पे प्रॉफिटेबल नहीं है। At one point of time sir ABFRL और ट्रेंट का मार्केट कैप एक एक इक्वल हुआ करता था और now Trent is become like much bigger than ABFRL. इसी कारण से अभी लोगों का व्यू यही है कि राइट नाउ कि अगर ये अभी एक जो व्यू किया है राइट नाउ कंपनी ने प्रॉफिटेबिलिटी को देख के किया और ये भी मेरे को लगता है Madura can be a big game changer for the company going forward.
ठीक है, डन। अब जरा आ जाते हैं वापस में वापस मार्केट पे। अगर आप देखें ना H D F C और sorry H D F C bank और रिलायंस इंडस्ट्रीज़ दोनों हरे निशान में आ गए। आपको मैंने शुरुआत में इसलिए नोटिस करवाता था कि आप नोट करो एक बार इन बड़े शेयर्स को, दोनों के दोनों शेयर्स हरे निशान में आ गए। बाजार ने अपनी गिरावट को थोड़ा और कम कर दिया है। ये देखिए दोनों H D F C bank भी आ गया हरे निशान में, रिलायंस भी दिखा दो आप एक बार, रिलायंस भी आ गया हरे निशान में। तो दो मेरे को मेजर शेयर चाहिए थे, दोनों आ चुके हैं। और Nifty के अंदर सिर्फ गिरावट अब सोलह पॉइंट सत्रह पॉइंट की रह गई। एक बार हम बाईस पाँच सौ के ऊपर आ जाएं थोड़ी और कवरिंग आएगी, अदरवाइज बाईस पाँच सौ नहीं आता मेरे को थोड़ा डाउट रहेगा। दूसरा bank nifty मेरे को ज़्यादा इंटरेस्टिंग लग रहा है और कोई बड़ी बात नहीं है कि bank nifty पहले हरे निशान में आ जाए और Nifty से भी, तो ये आज आपको रिकवर करते हुए दिख रहा है। और मेरा पहला टारगेट सैंतालीस हज़ार आठ सौ तक का होगा इसके अंदर। आगे बढ़े, ये तो इंडाइसिस की बात थी। एक शेयर में आपको नोटिस करवा था वो है टाटा केमिकल्स, इसको भी आप अगर जरा देख लें। एक शेयर में आपको और नोटिस कराता हूँ, जी एंटरटेनमेंट एक सौ अड़तालीस रुपये का, ये हल्की सी बढ़त के साथ ट्रेड कर रहा है। अदानी ग्रुप के शेयर्स में से कोई भी ऐसा शेयर नहीं है जो लाल निशान में है, तो आप कोई भी शेयर फायर करेंगे प्रोड्यूसर साहब तो आपको सारे के सारे शेयर हरे निशान में ही दिखेंगे। मार्केट का मोटा मोटी सेटअप ख़राब नहीं है। प्रॉफिट बुकिंग फटीक जिसको हम दोनों वर्ड का इस्तेमाल कर रहे हैं मार्केट के अंदर, वो ऐसा कुछ खास अभी दिख तो रहा नहीं है, ना तो फटीक दिख रहा है ना ही मार्केट के अंदर है। इंडिया विक्स भी बारह पे चल रहा है। एक बार जरा एडवांस डिक्लाइन वाले शेयर्स भी दिखा दो जिसमें एफ एंड ओ के शेयर्स होते हैं, उसमें भी आपको दिख जाएगा। सौ शेयर अभी बढ़कर कामकाज कर रहे होंगे और सत्तर शेयरों के अंदर इस समय नुकसान होगा। रिस्क रिवॉर्ड उतना बेहतर तो नहीं, बट फिर भी बुल्स के भी फेवर में ही है। ये आप एडवांस डिक्लाइन देख पा रहे हैं, एक सौ दो शेयर आपको दिख रहे हैं, ये सौ और कुछ हद तक कवरिंग के दो शेयर्स आपको मिल गए, तो एक सौ दो शेयर आपको एडवांसेस के अंदर दिख रहे हैं। ठीक है, कुल मिला के सेटअप में अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है। Nifty और bank nifty के फ्यूचर की प्लेट फायर करेंगे तो वहाँ पे भी आपका भले प्राइस एक्शन नहीं दिख रहा, लेकिन थोड़ी थोड़ी शॉर्ट कवरिंग आपको ज़रूर बनते हुए दिख रही है। देखते हैं अभी क्या होता है, लेवल्स के साथ वेट कीजिएगा। सैंतालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर bank nifty को बहुत देर तक टिकना होगा, कवरिंग करानी होगी और उसमें एच डी एफ सी का रोल भी चाहिए हमको। आ जाते हैं stocks पे, स्पेसिफिक stocks पे। कुछ एक दो शेयर जरा आप चेक करना, मैं डेरिवेटिव के ट्रेड ही ले रहा हूँ आपसे सिर्फ और इसके अलावा कुछ नहीं। बी ई एल जरा चेक करना, वैशाली क्या सुबह की कॉल थी और कितना चल सकता है ये बी ई एल?
सो डिम्पी देखिए ये जो जहाँ फॉल शुरू हुई थी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आप देखें तो उन लेवल्स के करीब you know बिल्कुल आ चुका है। अब यहाँ पे 220 का जो एक स्तर है, यहाँ पे हमें कॉल में अच्छा खासा कंजेशन दिख रहा है, तो हो सकता है कि दो फैक्टर्स प्ले करें। एक तो अच्छा खासा रनअप है 185 के लेवल से और 220 के आसपास यहाँ पर कॉल बेस है, तो शायद पॉजिटिव बायस के साथ कंसोलिडेशन हो सकता है। तो फर्स्ट टारगेट तो मेरा यहाँ पे 220 रहेगा, but once that is taken out I think short covering आ सकती है स्टॉक में और 235 तक के लेवल्स भी ये स्टॉक दिखा सकता है। तो ओवरऑल सेटअप यहाँ पे पॉजिटिव है, 220 के आसपास एक हॉल्ट हो सकता है, but once that is taken out 235 is the next level that we are watching for.
दो बीस पहला, दो पैंतीस दूसरा टारगेट है, बुलिश स्टांस है, आपने नहीं लिया ले भी सकते हैं। दो शेयर और हैं, चंदन सर से पता करता हूँ। चंदन सर दोनों शेयर आप चेक करना। पहला हेवल्स बहुत ही बढ़िया मूवमेंट दे रहा है, रोल ओवर के साथ भी अच्छा होके आया है, कल भी अच्छा चल रहा था। और दूसरा शेयर है वेदांता, इसमें बिल्डअप उतना स्ट्रांग नहीं हुआ बट प्राइस एक्शन आ गया है सर। वेदांता और हेवल्स दोनों चेक कर लो सर।
सबसे पहले मैं हेवेल्स की बात करूँ तो अच्छा लग रहा है और इनफैक्ट हमने यहाँ पे आज टॉपिक में वोल्टास को रिकमेंड भी किया है, एक मेजर ब्रेकआउट यहाँ पे आ रहा है, तो आप समझ सकते हो कि कहीं ना कहीं फोकस है वो आ, आ, हीट पे, गर्मी पे है और मौसम के हिसाब से यहाँ पे इन सब सेक्टर्स में मूवमेंट आना चाहिए। तो हेवेल्स बिल्कुल खरीदारी की सलाह है, छः सात परसेंट का ओपन इंटरेस्ट ऑलरेडी यहाँ पे ऐड हो चुका है, तो पंद्रह सौ के पंद्रह सौ पंद्रह के सपोर्ट से खरीदारी की सलाह रखेंगे। ऊपर में कहीं ना कहीं सोलह सौ बीस तक के लेवल बनने चाहिए। अब हम वेदांता की बात करें तो ओआई एक्टिविटी नहीं हुआ बट एक मेजर ब्रेकआउट हुआ है। पिछले लगभग हम यहाँ पे तीस पैंतीस दिनों की बात करें तो दो बार ये दो सौ पिचासी, दो सौ नब्बे के जोन पे आया बट होल्ड नहीं कर पाया और अब होल्ड करने के लिए नया ब्रेकआउट देने के लिए तैयार हो रहा है। तो बिल्कुल इसके लिए वेदांता पे भी खरीदारी की सलाह रहेगी। यहाँ पे आप 285 के सपोर्ट से खरीदे, 305 के टारगेट के लिए।
ठीक है, मैं कुछ कुछ ऐसे stocks भी पता कर लेता हूँ जहाँ पे कैश के stocks हैं और वहाँ पे इस समय का मोमेंटम क्या है, ज़रा एक बार ये भी पता करते हैं। आपके सामने ही वो सभी stocks लेके आते हैं। एक बार ज़रा दिखाएंगे आप I R B, एक बार ज़रा I R B आप दिखा सकते हैं, एक बार ज़रा I R B दिखाइए। I R B, I R B infra के नाम से एक जुड़ी हुई कंपनी होगी। स्क्रीन पर अगर I R B infra साढ़े तीन परसेंट अभी ऊपर आ गया है। आ, एक बार कपिल आप इसको चेक करेंगे, I R B को कोई ट्रेड बनता है तो ज़रा बताइए, फिर और शेयर पता करता हूँ।
जी, आईआरबी का स्ट्रक्चर काफी अच्छा बना हुआ है। एक 72 से लेके 50 तक का एक करेक्शन आया था और वो करेक्शन आपका कहाँ ना कहाँ पे लॉन्ग टर्म मूविंग एवरेज के यहाँ पे थम गया है। बेस बनाने के बाद में एक फ्लैट ब्रेकआउट का एक कंटिन्यूएशन साइन देखने मिल रही है। जो शॉर्ट टर्म मूविंग एवरेज है उसका भी कर्वेचर अभी अपवर्ड स्लोपिंग हो गया है और 3-4 दिन का बेस का ब्रेकआउट भी हमें देखने मिल रहा है। तो सेटअप काफी अच्छा है, 63.35 पे चल रहा है। तो आज के दिन के लो के साथ में हम इसमें ट्रेड बना सकते हैं। बाई की शॉर्ट, बाई की साइड 61 के स्टॉप लॉस बैठेंगे यहाँ पे और ऊपर में जो इसके प्रीवियस पिक हुआ करते थे तकरीबन 68, 69 के यहाँ पे, तो वहां तक इसके upside potential in short term में आ सकती है।
हम्म, एक शेयर आपको हमने कल और नोटिस करवाया था, उस शेयर का नाम था एस एक्शन कंस्ट्रक्शन के नाम से। आपको ध्यान होगा, कल अगर कोई पैनल में होगा तो उसको तो अच्छे से याद ही होगा कि इसके बारे में हम जिक्र भी कर रहे थे। एक बार आपकी रिकमेंडेशन चाहिए कुछ, जरा आप इसको चेक कीजिएगा। एस एक्शन कंस्ट्रक्शन पाँच परसेंट आज फिर से ऊपर है।
तो डिम्पी, इंसिडेंटली ये स्टॉक आपने मुझसे ही पूछा था कल और हमने ये कहा था कि बिल्कुल you know इसमें बने रहें पोजिशनली। यहाँ पे 1800 तक के जो लेवल्स हैं ये एज ए टारगेट एक्ट करेंगे। अब अगर आप देखें तो जो कल का मूव था और जो आज का फॉलो थ्रू है, ये उस टारगेट के करीब स्टॉक को ऑलरेडी लेके जा रहा है। तो दोनों के लिए यहाँ पे यू नो बाय करने की या बने रहने की सलाह रहेगी। एक जिनके पास ऑलरेडी हो, अब अपना जो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है उसे 1600 का कर दें। जो फ्रेश बाय करना चाहते हो वो भी 1600 के स्टॉप लॉस से 1800 तक के टारगेट के लिए यहाँ पे एक बाइंग इनिशिएट कर सकते हैं। स्टॉक में एक पॉजिटिव बायस के साथ जो कंसोलिडेशन चल रहा था उसका कल बहुत ही स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम बैक ब्रेकआउट आया है और you know very constructively strong you know up move हम आज भी फॉलो थ्रू होते हुए देख रहे हैं। तो एस में फ्रेश पोजीशन भी ले सकते हैं और जिनकी एग्जिस्टिंग पोजीशन हो बिल्कुल बने रहें।
में फिलहाल बने रहने की सलाह मिल रही है। इस बीच कुछ और काउंटर्स पे नजर डालें और अभिषेक एक बार, क्योंकि ये पूरी समर रिलेटेड थीम आज मार्केट का फ्लेवर है, एक्साइड पे आपका क्या नज़रिया है? क्योंकि कुछ दिनों पहले जहाँ तक मुझे याद है जेपी मॉर्गन की एक रिपोर्ट आई थी जहाँ पे उनका ये कहना था कि जिस तरीके की भीषण गर्मी देखने को मिल सकती है उस इस थीम को नज़र में रखते हुए जितनी भी इन्वर्टर बैटरी मैन्युफैक्चरर्स हैं जैसे कि एक्साइड और हमारा राजा, यहाँ पे भी आप नज़र रखिएगा। और एक्साइड में पिछले कुछ दिनों में एक अच्छा मोमेंटम ज़रूर हमने देखा है, आ, पर जिस तरीके का थोड़ा सा वॉलेटाइल काउंटर है, क्या इन स्तरों पे आपको लगता है कि किसी को अगर एक्सपोजर लेना हो तो ये सही मौका है एंट्री का?
आई पर्सनली थिंक अगर अगर एक्साइड को अगर आप इन्वर्टर बैटरी से ज्यादा अगर ऑटो प्ले में देखेंगे या ईवी प्ले में देखेंगे तो बेहतर रहेगा। आ, इस लेवल पे एक्साइड में मेरा व्यू यही है कि अगर आप बिकॉज ऑटोमोटिव बैटरी के अलावा they do industrial battery also और इन्वर्टर बैटरी ऑल्सो। हालांकि ये स्टॉक हमारे कवरेज में नहीं है, बट uh, इसमें जो थीम है वो भी राइट नाउ कि इनका जो सोलर ईवी रिन्यूएबल का है right now they are planning to get into those segments also. और ईवी साइड में how they big they can do it वो एक इम्पोर्टेंट करेगा कंपनी के लिए, बिकॉज दिस इज जहां जब से कंपनी ने लास्ट पिछले साल पिछले दो वर्ष अपना इन्वेस्टमेंट बताया था कि they are more serious in those things, उसके बाद हमने stocks जो स्टॉक 130 140 रुपए के आसपास था has moved up to these levels right now. तो आप सेंटिमेंटली हो सकता है कि there will be some positives, but I think incremental offtake may not be that great because just because of the battery segment, because ये जो सेगमेंट है वहाँ पे अनऑर्गेनाइज प्लेयर्स काफी ज्यादा खरीदे जाते हैं, जो आप बैटरी सेगमेंट, और वहाँ पे brand loyalty is not something which is there right now. I think I would, अगर मेरे को एक्साइड लेना ही है, मैं 200 नीचे के लेवल पे एज ए ऑटोमोटिव प्ले और as a as a EV play I will be more interested in buying Exide.
ठीक है, ओके, बहुत बहुत शुक्रिया अभिषेक अपना टेक देने के लिए एक्साइड पे। पर इसी के साथ आपका बहुत बहुत शुक्रिया भी करना चाहेंगे आज हमारे साथ शो में जुड़ने के लिए और तमाम stocks और सेक्टर्स पे अपना नज़रिया देने के लिए। पर आगे बढ़े, एक बार कुछ आपसे एक्साइड पे मैं चार्ट चेक भी लेना चाहती हूँ, क्योंकि कल अगर मैं देखूँ तो काफ़ी टाइट रेंज में आ, ये काउंटर जो है ट्रेड कर रहा था, अपने आप को लगभग बहुत छोटे दायरे में इसने कारोबार किया, साथ ही जब 300 के ऊपर निकला तो कहीं ना कहीं सस्टेन कर रहा है। टेक्निकल फ्रंट पे कैसे देख रहे हैं आप एक्साइड को?
सृष्टि काफी इंटरेस्टिंगली पॉइज्ड है ये। इसकी जो रिकवरी रही है you know in the last few sessions, ये इतनी शार्प और इतनी you know स्ट्रॉन्ग नहीं रही है कि you know ऐसे लगे कि you know this is out of the, लेकिन अच्छी बात यह है कि पॉजिटिव बायस के साथ कंसोलिडेट कंसोलिडेट करते हुए स्टॉक ने आज अपने ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज को क्रॉस किया है और उसी के ऊपर सस्टेन करने की कोशिश भी कर रहा है। तो मेरे हिसाब से यहाँ पे अगर कोई कंफर्मेशन के साथ ट्रेड करना चाहें तो फिर एक दिन का वेट करें। यहाँ पे 311 का जो लेवल है जिसके आसपास इसका ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज बन रहा है, इसके ऊपर की अगर आज क्लोजिंग होती है तो पोजिशनली ये हम कह सकते हैं कि यहाँ पे जो बॉटम फॉर्मेशन का जो पूरा यू नो स्ट्रक्चर है ये कंप्लीट हो जाएगा। फिर यहाँ से जो टारगेट्स निकल के आएंगे ये 323 एंड देन 330 के निकल के आएंगे, तो आप उन टारगेट्स के लिए फिर एक लॉन्ग पोजीशन ले सकते हैं। जो इसका यू नो सपोर्ट जोन है ये 305 के आसपास काफी फर्मली प्लेस्ड है, तो अग्रेसिव ट्रेडर्स हो तो यहाँ पे बिल्कुल एंट्री कर सकते हैं, बट थोड़ा कंफर्मेशन चाहे तो एक दिन का वेट करें। 312 के ऊपर क्लोजिंग हो तो यहाँ पे एक कंफर्मेशन होगा कि आप यहाँ से एक लॉन्ग पोजीशन बना सकते हैं।
12 का स्तर आप ज़रूर ध्यान में रखिए, अगर इसके ऊपर क्लोजिंग आती है तब आपको यहाँ पे ट्रेड लेना है। और एक्साइड को लेकर ये नज़रिया, एक दिन का वक्त आप इस काउंटर को और दीजिए। पर इस बीच फिर से हम देखें तो जितने भी रियल एस्टेट काउंटर्स हैं उनमें फिर से एक बार जोश है। गोदरेज प्रॉपर्टीज़ उनमें से एक काउंटर है जिसमें अभी भी दो परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी है। एक बार चंदन आप इस पे चार्ट चेक दीजिए, क्योंकि देखिए रियल्टी इंडेक्स डेज हाई पे आता हुआ दिख रहा है। आ, साथ ही कल हमने देखा था ताबड़तोड़ एक्शन था ये सभी रियल्टी काउंटर्स में। गोदरेज प्रॉपर्टीज आपको कैसा लग रहा है?
जी, ऑलरेडी जो आज के दो पिक थे उसमें मैंने वोल्टास और गोदरेज प्रॉपर्टी को शामिल किया है, तो बिल्कुल खरीदारी की सलाह है। अब जो आपका हायर सपोर्ट रहेगा वो चौबीस सौ के आसपास रहेगा, पच्चीस सौ पचास के टारगेट के लिए।
ऑलरेडी गोदरेज प्रॉपर्टीज़ पे चंदन की कॉल आई हुई थी और अब 2550 के टारगेट्स जो हैं खुलते हुए नज़र आ रहे हैं, साथ ही इस पे आप स्टॉप लॉस भी बनाए रखिए। एक और काउंटर जो कि आज थोड़ा सा रीबाउंड दिखा रहा है वो है आईओसी। एक बार किरण आप इस पे चार्ट चेक देंगे क्योंकि पिछले दो दिनों से काउंटर थोड़ा प्रेशर में ज़रूर था। ओके किरण अब हमारे साथ शायद नहीं है। कुछ एक बार आप इस पे चार्ट चेक दे पाएंगे, आईओसी कैसा दिख रहा है ये काउंटर चार्ट्स पे, क्योंकि पिछले दो दिनों से गिरावट का शिकार ज़रूर हो रहा था, कुछ न्यूज़ फ्लो भी था, बट जिस तरीके से रैली हम पूरे पीएसयू पैक में देख रहे हैं, क्या आईओसी में कोई ट्रेड बनता है?
बिल्कुल, बट यहाँ पे मैं टारगेट्स थोड़े से क्लोज के रखूंगा। 175 एंड 178 के जो दो लेवल्स हैं, इन टारगेट्स के लिए यहाँ पे अगर आप चाहें तो एक लॉन्ग पोजीशन कंसिडर कर सकते हैं। 169 के आसपास इसके जो कुछ एवरेजेस हैं ये कन्वर्ज हो रहे हैं, तो उनके ऊपर कल निकला था, आज सस्टेन भी कर रहा है, बायस पॉजिटिव है, तो बिल्कुल इन्हीं टारगेट टारगेट्स के साथ ट्रेड कर सकते हैं। बट बिकॉज मोमेंटम इसमें इतना बड़ा नहीं है, हो सकता है कि बहुत ज्यादा बड़ी पोजिशनल बेट इसमें ना लें, तो you know 175 178 के लेवल्स के लिए 169 के स्टॉप लॉस के साथ कोई चाहे तो you know near term bet IOC में कंसिडर कर सकते हैं।
बाजार में जो एक लेवल की तेज़ी आई है ना वो तो आ ही चुके हैं, लेकिन उसके बाद चलने के लिए लीडर्स की ज़रूरत होती है। तो दो बड़े लीडर्स मैंने आपको सुबह ही <clears throat> नोटिस करवाए थे और वो थे रिलायंस और hdfc bank. अब hdfc bank को देखिए सवा परसेंट ऊपर आ चुका है, एक परसेंट। और ऐसा नहीं है कि आपको ये ऐसे छूट गया, गैप के साथ खुला, पता नहीं था ये चलने वाला है, ये सब कुछ आपको पता था। बाजार खुलने से ठीक पहले हमने आपको बताया था कि hdfc bank जनित रैली bank Nifty के अंदर आ सकती है और कोई बड़ी बात नहीं। मेरा आज कॉन्फिडेंस हाई है bank Nifty को लेकर। bank Nifty के अंदर इस समय सत्तर पॉइंट आप बढ़त के साथ देख पा रहे हैं। रिकवरी का बेनिफिट अगर आपने लिया तो और अच्छी बात है, रिकवरी का बेनिफिट नहीं लिया, आप लेके पहले से बैठे थे तो आप गेन लेके बैठे हैं इस समय। आप मार्केट के डाटा को थैंक यू कीजिए क्योंकि वो काफ़ी अच्छे से बन रहा है, प्रोपेल हो रहा है और वो दिख भी रहा है। कई बार क्या होता है कि फॉल्स ब्रेकआउट, फॉल्स चीज़ें सामने आती हैं, लेकिन अभी ऐसा नहीं है। अब आप देखते देखते देखिए नब्बे पॉइंट ऊपर bank Nifty आ चुका है। लेकिन फिर भी मेरा ऐसा मानना है कि एक बार Nifty की बजाय bank Nifty को ज़्यादा क्लियरली वॉच कीजिएगा। मैं आपको एक और रीज़न भी दिखाता हूँ इसका। एक बार आप Nifty का फ्यूचर दिखा सकते हो, खाली Nifty का फ्यूचर्स दिखाओ एक बार। मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ और बताता हूँ, वो अभी भी हरे निशान में नहीं आया, सारे इंडाइसिस ऊपर हैं, लेकिन bank Nifty का Nifty का फ्यूचर्स अभी भी हरे निशान में नहीं है, अभी भी आपको लाल निशान में दिखेगा Nifty का फ्यूचर्स, वो छः पॉइंट अभी भी नीचे दिखेगा। खैर एनी हाउ ये चीज़ आप अपनी स्क्रीन पे फायर होते हुए देखते रहेंगे, आगे पीछे होगा थोड़ा फायर। एक दो चीज़ें मैं आपको ज़रा और नोटिस करा देता हूँ मार्केट के अंदर। आज सेक्टोरियल चर्निंग के हिसाब से अगर आप देखेंगे ना तो पहले कुछ एक बड़े शेयर्स में ये जो इलेक्ट्रॉनिक वाली थीम है ना काफ़ी बढ़िया से है। वोल्टास उसका एक बेस्ट एग्जांपल है, बी एल है, उसके अंदर अगर थोड़ा बहुत आप रियल एस्टेट जोड़ दें, जैसे सृष्टि अभी आपको बता भी रही थी, उसमें गोदरेज प्रॉपर्टीज़ को भी जोड़िएगा। और कल ही आपको पता ना एक खबर मार्केट के अंदर आई थी कि जो रजिस्ट्री के रेट है मुंबई में वो नहीं बढ़ेंगे, बल्कि पिछली बार का डाटा ये कहता था कि आठ परसेंट का ग्रोथ हुआ है। तो ये सारे शेयर्स भी आपको उसी का एक सूचक है, इसलिए आपको डीएलएफ में उतना दम नहीं दिखेगा जितना गोदरेज में दिख रहा है। चंदन सर से एक दो शेयर जरा पता करते हैं। चंदन सर, HDFC bank पे कॉन्फिडेंस अपना हाई रखें, क्योंकि यही बेड़ा पार करवाएगा bank Nifty का।
बिल्कुल, और HDFC bank पे कॉन्फिडेंस है और जिस हिसाब से मल्टीपल राउंडिंग बॉटम्स बन के ब्रेकआउट दिए, इसी पे भरोसा है। और 1500 एक इमीडिएट लेवल है और आप देखो कि 1500 की कॉल में अनवाइंडिंग होना स्टार्ट हुई है, तो कहीं ना कहीं अब जो अपसाइड लेवल है वो 1540 की तरफ बन रहे हैं। पोजीशन होल्ड करें चौदह सौ पैंसठ के सपोर्ट से 1540 तक के टारगेट के।
ठीक है, 1540 तक का टारगेट है। एचडीएफसी चला तो bank Nifty भी चलेगा। इसका फ्यूचर्स ऑलमोस्ट हम अड़तालीस हज़ार पे तो आ गए हैं, अड़तालीस हज़ार दो सौ टारगेट है। स्टॉक के हिसाब से सैंतालीस हज़ार आठ सौ टारगेट है हमारा, हम ऑलमोस्ट 700 पे आ चुके हैं, ये आप देख पा रहे हो। और ये सुबह हमने आपको बहुत कॉन्फिडेंटली सारी चीज़ें सब कुछ क्लियर करके बताया था। ऐसा नहीं कि बाज़ार हमसे चल रहा है, बाज़ार डाटा से चल रहा है, बस उसको फाइन ट्यून करना है। इंडिया विक्स एक बार ज़रा स्क्रीन पे दिखा दीजिए, ऑलमोस्ट फ्लैट है। और जो मैं Nifty फ्यूचर्स की बात बोल रहा था वो अभी भी आपको लाल निशान में दिखेंगे। अगर आप इंडाइसिस को ट्रैक करते हैं तो आपको एक चीज़ साफ साफ दिख रही होगी। stocks पे आ जाता हूँ मैं, एक दो शेयर ज़रा मेरे लिस्ट में और भी आए हैं जहाँ पे पोजीशनिंग बहुत बढ़िया बन रही है। वोल्टास वैसे मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं चार परसेंट ऊपर है, बी एल अब साढ़े तीन परसेंट ऊपर हो चुका है। एक और शेयर भी लिस्ट में आया है, हेवल्स, ये भी डिस्कशन हो गया है, वेदांता डिस्कशन हो गया है। C U B city union bank, एक बार कपिल इस पर आपके रिकमेंडेशन, सी यू बी इस शेयर को जरा चेक करना।
जी, सीयूबी बेसिकली काफी टाइम से अंडर परफॉर्म स्टॉक रहा हुआ है। मंथली चार्ट पे मैं देख रहा हूँ तो सभी सारी की सारी मूविंग एवरेज काफी फ्लैट है, लेकिन जो 124 के उसके जो पहले के लेवल हुआ करते थे वो काफी अच्छे सपोर्ट लेवल लेके वहां से हमें बाउंस देखने मिल रहा है और उसका ही रिफ्लेक्शन हार्मनी हमें एक लो टाइम फ्रेम पे देखने मिल रही है। और जो पिछले दो रेजिस्टेंस थे 140 के, तो आज के दिन में हमें डेसिसिव इसको ब्रेकआउट होते हुए देखने मिल रहा है। तो यहाँ से एक और हमें अपटिक देखने मिल सकती है क्योंकि bank Nifty भी अपना स्ट्रक्चर चेंज कर रहा है, लेकिन वेरी शॉर्ट टर्म के या फिर इंट्राडे के पर्सपेक्टिव से मैं देखता हूँ तो 146 के अपसाइड मोमेंटम तक ये मूव आ सकता है। सीयूबी इतना ज्यादा तेज या फिर स्ट्रक्चर पॉजिटिव नहीं है, तो इसको मैं इंट्राडे टू वन डे के लिए खेलूंगा 146, 147 के टारगेट के लिए, और नीचे में स्टॉप लॉस इसका 140 का रहेगा, वन इज टू वन का ही रिस्क रेशियो बैठेगा यहाँ पे।
ठीक है, आज हम शुरुआत में आपको जो शेयर्स बता भी रहे थे ना, तो उसमें आपको हमने नोटिस भी करवाया था कि ऑटो stocks पे भी ध्यान रखिएगा। बजाज ऑटो खैर अभी भी ऊपर है, ये टू व्हीलर का सेगमेंट है, लेकिन इससे पहले बेस बनाने का काम किया था मारुति ने। आपको ध्यान है मारुति ना केवल चला था, बहुत ही बढ़िया तरीके से चल के इसने अपने आप को बारह हज़ार पाँच सौ रख लिया। इसका मंथली चार्ट दिखाओ मारुति का, तब आपको पता लगेगा मैं क्या बात जिक्र करना चाह रहा हूँ। और जब मारुति इतना बढ़िया से चला, आगे की योजनाएं बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। इसी मुद्दे पर शशांक श्रीवास्तव जो कि कंपनी के एक महत्वपूर्ण पोजीशन पे हैं, उनसे हमारे सहयोगी सुमित चतुर्वेदी ने बातचीत की हुई है। आइए एक बार समझ लेते हैं वो क्या कह रहे थे इस पे।
अभी नया फाइनेंशियल ईयर आया है, क्या आपके प्लान है ईवी, एसयूवी सबको लेकर, मतलब क्या आप करने वाले हैं इस साल में, कितना बढ़ाने का?
देखिए, ये जो, जो माली साल अभी गुजरा तेईस चौबीस का, वो काफ़ी इंडस्ट्री के लिए काफ़ी बेहतरीन था, क्योंकि कुल मिला के बयालीस लाख तीस हज़ार गाड़ियाँ फ़रोख्त हुई और अगर आप उसको गुज़िश्ता साल माली साल से यानी बाईस तेईस के माली साल से अगर उसकी मुवाज़ना करें तो करीब नौ फ़ीसद की उसमें इजाफ़ा हुआ था। और आगे जो आपने फरमाया कि अगले साल जो हमारा जो इम्कान ऐसा है, हमारी पेशगोई ये है कि सिंगल डिजिट की जो उसमें ग्रोथ होगी और हमें उम्मीद है कि ये जो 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 मुस्बत रुझान जो हमने देखने को मिले हैं गुज़िश्ता दो तीन साल में, वो आगे भी बरकरार रहेगा। हम एसयूवी के क्षेत्र में भी काफ़ी कोशिशें कर रहे हैं और हमारी कोशिश ये है कि अगले साल भी मारुति सुज़ुकी की जो शरह नमू है, जो ग्रोथ रेट है, वो इंडस्ट्री के मुकाबले ज़्यादा रहे।
सर, एक क्वेश्चन ऑन हाइब्रिड व्हीकल पे सरकार टैक्स कम करना चाहती है, आप क्या हाइब्रिड का प्रोडक्शन वैसे बढ़ाएंगे, ज़्यादा फोकस देंगे? अगर टैक्स कम हुआ, 25% टारगेट है आपका 2030 तक हाइब्रिड कार्स मार्केट शेयर।
देखिए, हाइब्रिड का जहाँ तक के हवाले से अगर बात करें तो हाइब्रिड ये बात दुरुस्त है कि अगर उसमें ड्यूटी कम होती है तो जाहिर सी बात है कि उसमें जो उसकी जो फ़रोख्त है वो भी बढ़ेगी, लेकिन अभी हमारे पास उसकी इतला नहीं है कोई हतमी तौर पे, तो इसलिए उस पर कुछ वो लगाना, पेशगोई करना थोड़ा मुश्किल है। लेकिन हाँ, अगर उसकी जो डिमांड है अगर वो बढ़ती है, उसमें इजाफ़ा होता है तो यकीनन हम अपने प्रोडक्शन को में भी इजाफ़ा करेंगे।
तो मारुति सुजुकी के ईडी थे, अभी एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर हैं शशांक श्रीवास्तव, और उनको आप सुन रहे थे। उनका ये कहना है कि कमोडिटी प्राइसेस जो हैं स्टेबल हैं, स्टेडी हैं, लेकिन जो प्राइस हाइक होगा वो आखिरी विकल्प होगा कंपनी की तरफ से। हालांकि हमने देखा था कि जनवरी में करीब करीब दो परसेंट के आसपास का प्राइस हाइक मारुति ने लिया था, लेकिन एक और चीज़ उन्होंने कही कि जिमनी के सेल्स हालांकि उतनी अच्छी नहीं रही, लेकिन ओवरऑल अगर एसयूवी की बात करें तो वहां पर ज़्यादा हिट, ज़्यादा डेंट नहीं आएगा मारुति को लेकर। बारह हज़ार पाँच सौ सत्ताईस रुपये पर अब ये शेयर जाकर कारोबार कर रहा है। हल्की सी आज गिरावट हम देख रहे हैं, लेकिन बाजार की बात करें फिर से थोड़ी सी हम देख रहे हैं कि एक रिकवरी अटेम्प्ट हुई थी बढ़िया वाली, लेकिन Nifty आ गया है लाल निशान में, बाईस हज़ार चार सौ पचास के आसपास है। और Nifty बैंक में भी जो तेज़ी करीब करीब सौ अंकों से ऊपर की हो गई थी वो रह गई है अब तीस चालीस अंकों के आसपास की। और उसकी बड़ी वजह यह है कि एक इंडेक्स का बड़ा कंट्रीब्यूटर है आईसीआईसीआई बैंक, वहां पर है डेढ़ परसेंट के आसपास की कमजोरी। हालांकि hdfc bank से पूरा सपोर्ट मिल रहा है, हम देख रहे हैं कि डेढ़ परसेंट ऊपर hdfc bank है, लेकिन डेढ़ परसेंट नीचे आईसीआईसीआई बैंक, वहां से थोड़ा थोड़ा दिक्कतें हम देख रहे हैं बाजार के लिए। लेकिन एक जरा व्यू चाहिए आपसे चंदन जी, आईसीआईसीआई बैंक क्या ये बाय ऑन डिप्स वाला शेयर आपको लग रहा है? क्या करना चाहिए आईसीआईसीआई बैंक में?
डिप की रणनीति रखेंगे, बट मोमेंटम नहीं है। अच्छी बात यह है कि यहाँ पे स्ट्रेंथ थी और आज जब hdfc bank चल रहा है तब ये साथ नहीं दे रहा है, वो एक रीजन है कि ऊपर में फॉलोअप नहीं आ रही है। बट अगर हम यहाँ पे बाय ऑन डिक्लाइन की रणनीति इसको यूज करेंगे, हमारा ऐसा मानना है कि एक हजार साठ पैंसठ इमीडिएट सपोर्ट का काम करेगा, उस लेवल पे आता है तो वापस ग्यारह सौ बीस तक के टारगेट के लिए खरीदारी की सलाह रखेंगे।
ठीक है, 1120 के आसपास खरीदारी की सलाह है आईसीआईसीआई बैंक में। uflex पर आपसे राय जानना चाहेंगे कपिल। रशिया में इन्होंने एक्सपेंशन किया है, आपको बता दें कि रशिया हो गया या फिर हंगरी, कुछ और मार्केट में पाँच साल पहले उन्होंने एंट्री की थी और आज हम छह परसेंट के आसपास की बढ़िया तेजी देख रहे हैं uflex के शेयर में। चार सौ पचास रुपए का भाव है। uflex में क्या करना है, क्या आपको लगता है कि ये तेजी और बढ़ेगी यहां से?
uflex के चार्ट में जैसे देख रहा हूँ तो एक रेंज में ही सीमित रहा हुआ है, इसका कारोबार चार सौ रुपया नीचे में सपोर्ट ले रहा है, ऊपर चार सौ अस्सी रुपया ऊपर भी ले रहा है और ये सिलसिला काफी टाइम से चल रहा है। स्टॉक प्राइस नीचे से रिबाउंड तो किया हुआ है, लेकिन आज का जो रिएक्शन आया हुआ है छह परसेंट तो बढ़ा हुआ है, लेकिन जो उसने इंट्राडे में हाई बना था फोर सिक्सटी के लेवल के यहाँ पे, तो वहां पे थोड़ी सी हमें बिकवाली भी देखने मिल रही है, लॉन्ग टर्म मूविंग एवरेज के रेजिस्टेंस भी देखने मिल रहे हैं। तो मैं यहाँ पे इसके मोमेंटम चेस नहीं करूंगा क्योंकि रेंज बाउंड है और रेंज बाउंड में जब भी कोई ब्रेकआउट आता है वो ज्यादा सस्टेन नहीं होता है और ऑलरेडी स्टॉक ने ऊपर से थोड़ा सा अपना पोर्शन गवा दिया हुआ है, तो मैं ये स्टॉक मेरे लिए वो अंडर वेट एंड वॉच ही रहेगा।
हम्म, ठीक है, uflex को लेकर ये व्यू। लेकिन आज हमारे जो बाकी एक्सपर्ट्स थे उनके रडार पर जो शेयर थे, वैशाली जी ने बीएल दिया था बाजार खुलने से पहले, वहां पर चार परसेंट की तेजी है। वोल्टास का शेयर सुझाया था चंदन जी ने, वहां पर हम देख रहे हैं कि करीब करीब पौने पांच परसेंट के आसपास की तेजी है। तो मोमेंटम है। और अगर आप et now swadesh आपने बाजार खुलने से पहले ही देखा होगा, अगर आप रोज देखते हैं तो ये इस तरह की कॉल्स आपको रोज मिलती हैं, ये आप जान लीजिए। लेकिन ऑप्शंस में आपके लिए मौके कहां पर बन रहे हैं, कहां पर कमाई होगी, अब ये जानेंगे और लेकर आएंगे ऑप्शंस के चैंपियन। फाइव पैसा डॉट कॉम के रुचित जैन हमारे साथ हैं ऑप्शंस का एक बेहतरीन ट्रेड बताने के लिए। रुचित जी गुड मॉर्निंग, बताइए क्या ट्रेड करना है, कैसे बनेंगे पैसे बाजार में अभी?
जी very good morning Abhishek ji. पहले आज के ऑप्शन सेगमेंट में मेरा ध्यान ज़्यादा ओएमसीज पर है। आप देखेंगे तो एचपीसीएल, बीपीसीएल, आईओसी तीनों ही stocks में मोमेंटम काफ़ी स्ट्रॉन्ग नजर आ रहा है। बीपीसीएल पे बुल कॉल स्प्रेड की स्ट्रेटेजी आज करने की सलाह रहेगी, क्योंकि अगर आप डेरिवेटिव्स के डेटा देखेंगे तो लगभग चार परसेंट का ओपन इंटरेस्ट बिल्टअप हुआ है। तो लॉन्ग फॉर्मेशन डेरिवेटिव्स में वहाँ पे हो रहे हैं, इवन ऑप्शंस में 620, 630 के कॉल ऑप्शन में बाइंग हो रही है। तो ये मैं 620 का कॉल ऑप्शन खरीदारी करने की सलाह दूँगा और सामने 650 काफी हाई स्ट्राइक प्राइस है जहाँ पे रेजिस्टेंस भी है, तो 650 का सामने कॉल ऑप्शन बेचने की सलाह दूँगा, सो दैट वहाँ पे नेट कॉस्ट जो है आउटफ्लो वो कम हो जाए। तो नेट प्रीमियम आउटफ्लो ग्यारह रुपए का रहेगा, जिसपे छह का स्टॉप लॉस रखे और 21 के टारगेट्स रहेंगे। तो 9000 का रिस्क और सामने 18000 का प्रॉफिट, वन इस टू टू का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो यहाँ पे बैठ रहा है।
ठीक है, बुल कॉल स्प्रेड यानी कि नज़दीक वाली आपको कॉल खरीदनी है एट द मनी 620 के आसपास की ग्यारह रुपए के भाव पर, और ऊपर वाली कॉल बेचनी है आपको 650 वाली, वो भी ग्यारह रुपए पर है। तो अधिकतम मुनाफा अठारह हज़ार रुपये का और अधिकतम जो नुकसान है इसका आधा। तो रिस्क रिवॉर्ड भी ठीक ठाक है, नौ हज़ार रुपये का अधिकतम नुकसान और ढाई परसेंट ऊपर फिलहाल ये शेयर कारोबार कर रहा है। Nifty का ये टॉप गेनर भी है और बावजूद इस फैक्ट के कि आप देखिए कि क्रूड के प्राइसेस में हमने थोड़ा सा उबाल देखा है, 87 डॉलर के आसपास क्रूड कारोबार कर रहा है। जिस तरह से सीरिया में ईरान के दूतावास पर ड्रोन हमले की खबर थी, उसके चलते हमने क्रूड में तेजी देखी थी। लेकिन रिस्क डिस्क्लोजर आप ध्यान दीजिए, एफएनओ ट्रेडिंग में 10 में से 9 लोगों का नुकसान होता है और नुकसान इसलिए होता है कि लोग वित्तीय अनुशासन को फॉलो नहीं करते हैं, स्टॉप लॉसेस को सही से नहीं लगाते हैं और अपने रिस्क को बिना एनालाइज किए एफएनओ में ट्रेड करते हैं। इसके चलते ये नुकसान होता हुआ दिखता है। लेकिन चलिए आगे बढ़ेंगे। रुचि जी, बहुत शुक्रिया आज आपका समय देने के लिए और ये बेहतरीन स्ट्रेटजी हमारे दर्शकों को सुझाने के लिए। लेकिन कुछ और स्टॉक उस पर व्यू लेंगे। ब्रोकरेजेस की बुलिश रिपोर्ट थी डेटा पैटर्न को लेकर भी 9% के आसपास के उछाल है डेटा पैटर्न में। चंदन जी, स्टॉक आप ये ट्रैक करते हैं क्या? अट्ठाईस रुपए के ऊपर निकला है डेटा पैटर्न, जरा इसके पैटर्न चेक करके बताइए कैसे दिख रहे हैं आपको।
बिल्कुल, डेटा पैटर्न को क्लोजली मैं ट्रैक करता हूँ और बाजार में स्टॉक स्पेसिफिक काफी अच्छा मूवमेंट बन रहा है। दो तीन कॉल हमने यहाँ पे सजेस्ट किए थे, जैसा कि वोल्टास।
ये गौतम शाह की ये वाली टीज मत चलाओ, ये गड़बड़।
बिल्कुल, सो डेटा पैटर्न्स की हम बात करें तो डेटा पैटर्न्स अभी कुछ दिन पहले इसने लगभग इक्कीस सौ पचास बाईस सौ के आसपास का बॉटम बना है। उसके बाद में continuously high top high bottom formation बन रहे हैं, तो सपोर्ट्स ऊपर की तरफ शिफ्ट होने चाहिए। इमीडिएट सपोर्ट रहेगा आपका लगभग सत्ताईस सौ के आसपास। ऊपर में जो अपसाइड है वो अट्ठाईस सौ पचास उनतीस सौ तक बनने चाहिए। थोड़ा वोलेटाइल है बट ओवरऑल सेटअप अच्छा है, अपसाइड के मूव यहाँ पे बन सकते हैं।
ठीक है, डेटा पैटर्न में यहाँ से और तेजी बन सकती है। एक शेयर जिस पर आपसे कपिल राय जानना चाहेंगे वो है आईआरबी इंफ्रा का। चार पांच परसेंट के आसपास की तेजी है, चौसठ पैंसठ रुपए का भाव है। यहां से आपको कैसा दिख रहा है शेयर ये, क्या फ्रेश लॉन्ग कर सकते हैं आईआरबी इंफ्रा में?
जी बिल्कुल, यहाँ पे ये स्टॉक का एक पॉजिटिव मोमेंटम हमें देखने मिल रहा है और जो भी उसके प्रीवियस हाइस थे तो वहां पे मैं एक trend line, falling trend line draw भी करता हूँ, तो आज एक on the edge of breakout पे ही चल रहा है। स्ट्रक्चर काफी अच्छा है, जब भी करेक्शन आया था एक मूविंग एवरेज को सपोर्ट लेके बाउंस किया हुआ है, तो 64.3 पे चल रहा है, और 61 के अराउंड का इसका स्टॉप लॉस रहेगा और ऊपर में हमें 68 से 69 के अपसाइड पोटेंशियल देखने के काफी ब्राइट चांसेस देखने मिल रहे हैं।
अब एक और बारी बात ठीक हुई कि आज Nifty हो सकता है आपको लाल निशान में दिखे, लेकिन बैंक Nifty, bank Nifty हरे निशान में दिखे, ऐसा हो गया। और कई बार तो होता है कि आप जो बात बोलते हैं वो मार्केट दिखाई देता है, तो Nifty आप लाल निशान में, bank Nifty आप हरे निशान में देख पा रहे हैं। थोड़ा वेट कीजिएगा, बेहतर ही होगा। और hdfc bank आपको आज काफ़ी हेल्प कर रहा है, जिसको हमको यकीन भी था कि ये करेगा। एक दो शेयर ज़रा मेरे पास और भी है, मैं ज़रा चेक करवा लेता हूँ सर से कि यहाँ पे कुछ मोमेंटम बनता है कि नहीं। एफ एंड ओ की शीट से ही मैं सिर्फ एफ एंड ओ वाले ही शेयर्स आपके सामने भी रखूँगा। आ, एक बार ज़रा दिखाइए P I industries, P I industries एक बार ज़रा स्क्रीन पे दिखाएंगे, पी आई इंडस्ट्रीज़। और एक दिखाइए बजाज ऑटो, बजाज ऑटो और पी आई इंडस्ट्रीज़। चंदन सर ज़रा दोनों का डेरिवेटिव डाटा चेक करना, पी आई इंडस्ट्रीज़ और बजाज ऑटो, जिसका ज़्यादा ठीक है उसी के बारे में स्टॉप लॉस टारगेट दे दूँ फिर आप।
देखिए, ब-, दोनों स्टॉक अच्छे, बट ओनली प्रॉब्लम ये है कि लगातार आठ दस दिनों से चले हैं, तो अब ऊपर में थोड़ा सा मोमेंटम यहाँ पे अटक सकता है, तो उसके लिए मैं पीआई इंडस्ट्री पे फोकस करूंगा विद द व्यू की वॉलेटिलिटी कम है यहाँ पे। सो पीआई इंडस्ट्री पे ध्यान रखें, 3870 का सपोर्ट है, ऊपर में 4200 तक के स्विंग को प्ले करने के लिए।
फिर एक क्वेश्चन और भी है मेरा, ये जरा टाटा केमिकल्स चेक करना सर, सीरीज़ के शुरुआत में से चला है, मैं इसको ना तीसरी चौथी बार ले रहा हूँ पिछले दो चार दिन में। वजह मेरे को इसका एक बेस काफ़ी पसंद आया और मेरे को लग रहा है कि ये शेयर शूट करेगा और बढ़िया से मोमेंटम दिखाएगा। 1100 का हो चुका है सर, 108090 के आसपास हमने ये कॉल ली हुई है। आप हमको ज़रा बताइए सर, इसको हम लेके बैठे रहे ना, कोई दिक्कत तो नहीं?
देखिए, ब-, ध्यान वोलेटाइल काउंटर है यहाँ पे, और अच्छी बात यह है कि सेक्टर में रिकवरी हुई है, जैसा कि एग्जांपल के लिए एसआर अपने नीचे के लेवल से रिकवरी देखी है, यूपीएल है नीचे के लेवल पे बेस बना रहा है, तो अग्रेसिव स्टेंस नहीं है, बट ये रेडार पे है हमारे, क्योंकि चार दिनों से एक कंसोलिडेटिव रेंज बन रहा है यहाँ पे, तो या तो कंडीशनल ट्रेड कर ले, यहाँ पे 1110 के ऊपर निकले तो पक्का बाय करे, 1080 का स्टॉप लॉस, और उस कंडीशन में 4-5% की रैली होगी। तो मेरी तरफ से कंडीशनल ट्रेड है 1110 के ऊपर बाय के लिए।
डन। फिर लगे आज सर एसआरएफ के बारे में बताई तो जब आप इस सेक्टर के बारे में बता ही रहे हो, एसआरएफ का जिक्र आपने छेड़ ही दिया तो।
ने एसआरएफ टाटा केमिकल से बेटर हुआ परफॉर्म करता हुआ नजर आएगा, तो यहाँ पे खरीदारी की सलाह बन सकती है। 2490 का सपोर्ट है, ऊपर में 2780 के टारगेट के लिए।
ठीक है, डन। आ, कुछ जरा एक आप जरा शेयर चेक करना, C U B city union bank, मैंने अभी कपिल से पहले पता किया था, वो मैं आपको बता देता हूँ, दो परसेंट से ज़्यादा का मोमेंटम आ चुका है उस शेयर के अंदर भी। अब मैं जरा वीक काउंटर्स भी पता करता हूँ एक बार ना। ओके ठीक, तो एक का कपिल ही रखेंगे सामने, कपिल को ही लेके आना। और एक बार ना एडवांस डिक्लाइन भी दिखाना है एफ एंड ओ वाली, वो थोड़ी सी डिस्टर्ब हुई है। हाँ, ये पहला ऐसा मौका मिल रहा है सुबह से मेरे को अब तक का जब एडवांस डिक्लाइन का थोड़ा सा रेशो डिस्टर्ब हो गया। या आप देख रहे हो 102 शेयर पहले एडवांसेस में थे और छिहत्तर नीचे थे, अब 102 डिक्लाइंस भी हो गए और छिहत्तर ऊपर रह गए, तो ये थोड़ा सा डिस्टर्बिंग फैक्टर है। बस यही एक पॉइंट है जो मेरे को अभी तक नोटिस करना था। एज सच मेरे को कोई प्रॉब्लम तो दिख नहीं रही है अभी तक, तो मार्केट में नहीं दिख रही है। हाँ, bank nifty के अंदर थोड़ा बहुत अभी हरे निशान में है, लेकिन ये भी अपना धीरे धीरे करके मोमेंटम को लूज इसलिए कर रहा है क्योंकि रेशो मार्केट की थोड़ी बिगड़ रही है और एडवांस डिक्लाइन उतना ठीक नहीं है। आ, कपिल, एक दो शेयर जरा चेक करना जहाँ पे थोड़ी वीकनेस है, मैं वो शेयर आपके सामने रखता हूँ। एक बार जरा दिखाइए ल्यूपिन, ल्यूपिन का एक बार चेक, चेक करेंगे ल्यूपिन को कपिल?
लुपिन के स्टॉक ने काफी अच्छी मोमेंटम दी हुई है, लेकिन जो इसके मंथली रेजिस्टेंस थे 1740 के, वहां से हमें पिछले दो से तीन महीने से स्टॉक प्राइस वहां पे अटक रहा है, वहां पे फॉलोअप साइन हमें नहीं देखने मिल रही है। और इसी सिनेरियो को मैं लोअर टाइम फ्रेम पे देखता हूँ तो स्टॉक एक, अ, काफी टाइम से एक रेंज बाउंड मोमेंट में ही चल रहा है और मिडिल ऑफ द रेंज में है और ऊपर के रेंज से वो रिएक्ट करते हुए आ रहा है। तो मुझे लग रहा है कि रेंज में है तो अप डाउन अप डाउन इस रेंज में होता रहेगा और फिलहाल का जो उसका रुख है वो कुछ अगर नीचे की ओर है तो 1603 के यहाँ पे चल रहा है। ओवरऑल स्ट्रक्चर तो साइडवेज टू पॉजिटिव में है, लेकिन शॉर्ट टर्म से पर्स लिहाज से मैं देखता हूँ तो थोड़ा सा और इसमें पेन हो सकता है 1507 तक के अराउंड का।
ठीक है, तो लुपिन यहाँ पे थोड़ी सी गिरावट का शिकार ज़रूर हो रहा है। अन्य फार्मा काउंटर्स पे भी हमारी नज़र रहेगी, पर इस बीच जितने ओ एम सीज़ हैं उनमें एक अच्छा रनअप या फिर रीबाउंड कहें, क्योंकि हमने कुछ समय पहले ही आईओसी पे कुश से कॉल ली थी, आ, तब स्टॉक में आ, थोड़ा सा मोमेंटम ज़रूर था, एक परसेंट की तेज़ी थी। अब थोड़ी सी जो तेज़ी है वो अब बढ़ती हुई नज़र आ रही है। आईओसी आप देखिए दो परसेंट से ज़्यादा का उछाल दिखा रहा है। चंदन, आपका क्या नज़रिया बन रहा है आईओसी पे, आ, और साथ ही आईओसी के अलावा बीपीसीएल, एचपीसीएल, क्या यहाँ पे भी है आपकी नज़र और क्या कोई ट्रेड यहाँ पे बनेगा, कोई लॉन्ग साइड आप देखेंगे इधर?
बिल्कुल, अब वहाँ पे बॉटम देखने को मिल रहा है और मैं कंपेरेटिवली आईओसी और बीपीसीएल दो पे फोकस करूंगा। तो आईओसी की बात करें सबसे पहले तो जो पहले यहाँ पे लोअर टॉप लोअर बॉटम के सीक्वेंस थे डेली वीकली स्केल पे, वो यहाँ पे खत्म होके और स्टॉक अपने आप को होल्ड कर रहा है। तो 169 के सपोर्ट से खरीदारी बननी चाहिए 180 तक के टारगेट के लिए। और जहां तक बीपीसीएल की बात करें, यहाँ पे भी बॉटम प्रोसेस बने हैं, यहाँ पे लगभग छह सौ तीन के सपोर्ट रहेंगे ऊपर में 640 के टारगेट के लिए। तो दोनों stocks में रिकवरी है, मौजूदा लेवल से तीन चार परसेंट के रनअप बनने चाहिए।
आईओसी और बीपीसीएल मौजूदा स्तरों से तीन से चार परसेंट की तेज़ी इसमें उम्मीद कर रहे हैं चंदन, और एक अच्छा रीबाउंड ये दोनों काउंटर्स में दिख रहा है। पर क्विकली एक और काउंटर वो है बजाज ऑटो। यहाँ पे भी चंदन आपसे ही राय लेना चाहूँगी। देखिए नंबर उम्मीद से थोड़े बेहतर ज़रूर आए हैं, पर कल एक गिरावट हमने इस काउंटर में देखी थी, धीरे धीरे करके नीचे आ रहा था, आज ऊपरी स्तरों पे सस्टेन नहीं कर पा रहा है। यहाँ पे कौन से लेवल्स ध्यान में रखने हैं और क्या आपको लगता है कि फिर से ऑल टाइम हाई ये काउंटर बना सकता है या अब थोड़ा सा टॉप आउट होने के संकेत दे रहा है?
टॉप आउट नहीं बोल सकता हूँ, कंसोलिडेशन होना चाहिए, हल्का सा डिप आ सकता है, बट वो डिप में ट्रेंड चेंज नहीं होगा। किसी को होल्ड है तो कंटिन्यू रखें, किसी को डिप में लेना है तो तैयार रखें। मेरा ऐसा मानना है कि लगभग 8,900 का सपोर्ट है और इस रनअप में 9500 तक का मूवमेंट भी बन सकता है।
तो थोड़ा सा कंसोलिडेशन दिखा सकता है बजाज ऑटो, उस पर आप ध्यान रखें। पर इसी के साथ आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया करना चाहेंगे। चंदन, कोई डिस्क्लोजर जो कि आपको देना है?
जी, बहुत सारे stocks के बारे में हमने चर्चा की और मोस्ट ऑफ द stocks हम अपने क्लाइंट्स को यहाँ पे एडवाइस कर रहे हैं। जो भी स्टडी है वो डेटाबेस स्टडी है, कोई पर्सनल होल्डिंग पर्सनल इंटरेस्ट नहीं है। Thank you.
चंद कपिल, जाते जाते आपसे आपका कोई डिस्क्लोजर जो कि आपको बताना है?
जी, जो भी स्टॉक हमने डिस्कस किए हुए हैं यहाँ पे पर्सनल होल्डिंग नहीं है, लेकिन हमारे एसोसिएट के साथ में, क्लाइंट के साथ में ये स्टॉक डिस्कस हो सकते हैं।
ओके, बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का आज हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम stocks और सेक्टर्स पे चर्चा करने के लिए। पर चलिए दर्शक अब।